हेलो बच्चों, welcome you all at lokesh sir unlimited study zone. तो class 10th का सैम्पल paper नंबर 1 जो आपको एज ए प्रैक्टिस के लिए मैंने यहाँ पर दिया था, वो उसको हम यहाँ पर अब सॉल्व करने के लिए जा रहे हैं, तैयार हैं। तो ये है सैम्पल paper नंबर 1। आइए देखते हैं इसके क्वेश्चंस और आपसे मिलान करवाएँगे कि जो क्वेश्चन के आंसर क्या हैं, जो क्वेश्चन आपसे नहीं बनेंगे उनके सोल्यूशंस मैं आपको पूरे पूरे बताऊँगा। तो चलिए सबसे पहला क्वेश्चन है H C F of one sixty eight ten one twenty six. बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, बोलिए इसका आंसर क्या आया है।
Second.
इसका आंसर 42 बिल्कुल सही है, करेक्ट आंसर है इसका 42। चलिए नेक्स्ट देखिए, अगला क्वेश्चन है empirical relationship between the three measure of the central tendency. बताइए कौन सा correct answer.
Fast.
First answer कह रहे हैं 2 mean equal to 3 median minus mode, check करते हैं। सो इसका करेक्ट आंसर बिल्कुल सही है, फर्स्ट है। ओके, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। और वैसे मैं इसकी आपको याद रखने की ट्रिक बता देता हूँ। सबसे पहले देखिए आपको याद है कि इस चैप्टर में तीन चीज़ें होती हैं, मीन मॉड मीडियन। सबसे क्या होता है, मीन मॉड मीडियन।
Median.
और जो सबसे ज़्यादा टफ होता है वो क्या होता है इस चैप्टर में, सबसे ज़्यादा टफ होता है मीडियन।
Median.
क्या होता है, मीडियन। उसके बाद जो टफ होता है वो क्या होता है, मीन।
Mean.
और फिर क्यों क्या होता है, मॉड।
Mod.
ओके, तो इसको समझने के लिए आप ऐसा समझिए कि मीडियन को दे दीजिए आप 3 मार्क्स। कितने नंबर दे दीजिए, 3 मार्क्स, 3 नंबर।
तीन नंबर.
इसको दे दीजिए कितने नंबर, 2 नंबर। और इसको नंबर कितने, 1। तो 1 को लिखा नहीं जाता है। और 3 प्लस 2 इक्वल टू कितना होता है, 3 equal to 2 plus 1, 3 equal to 2 plus 1।
One.
तो ये लिख दिया आपने 3 इक्वल टू 2 प्लस कितना, 1। तो यहाँ पे आपको देखिए क्या है, क्वेश्चन में आपके पास मॉड एक तरफ है, है ना, मॉड आपके पास में एक तरफ है, तो मॉड को इधर कर देंगे आप, तो 3 median minus mode equal to क्या बच जाएगा, 2 मीन बचेगा, ठीक है ना। तो यस, इस तरीके से आपका 3 median minus mode equal to 2 mean. तो करेक्ट आंसर कौन सा होगा इसका, फर्स्ट होगा। फर्स्ट आंसर बिल्कुल सही है। चलिए अगला क्वेश्चन है, which of the following equation root 2 as a root, कह रहा sorry which of the following equation 2 as a root. तो 2 किसका रूट है, तो भैया चारों में 2 पुट करो, 2 जिसको सेटिस्फाई करेगा उसी का रूट होगा। तो चारों को 2 खिला खिला के देख लो, जिसको 2 सेटिस्फाई कर दे वही रूट होगा। तो करेक्ट आंसर आप लोगों ने सी बोला है, बिल्कुल सही है बच्चों, करेक्ट आंसर 3 यानी कि सी, एब्सोल्युटली करेक्ट। चलिए ये भी सही है, तो क्वेश्चन का करेक्ट आंसर 3 हो गया इसका। चलिए अगला क्वेश्चन, 325 can be expressed as the product of prime. तो कुछ नहीं, प्राइम फैक्टराइजेशन कर देना 4 नंबर का, बताइए क्या है इसका आंसर, बी आंसर, सेकंड कह रहे हैं, तो बी यानी सेकंड।
B.
चलिए चेक करते हैं, तो बिल्कुल सही है, करेक्ट आंसर इसका 2 है। इसमें भी आपको फुल मार्क्स मिल जाएँगे। तो अभी तक पूरे ऑब्जेक्टिव बच्चों ने सही बताया यहाँ पे। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, one card is drawn at random from a drawn from a well shuffled pack of 52 card, the probability that black queen, बताइए क्या आंसर है। ओके, ब्लैक क्वीन आपने 1/26 कहा है, तो फर्स्ट आंसर बिल्कुल सही है। ब्लैक क्वीन जो होती है टोटल 2 होती है, तो 2/52 that is equal to 1/26 आएगा, करेक्ट आंसर है।
दो. Cut
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 6 की तरफ चलते हैं।
क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ चलते हैं। कह रहा है कि if triangle A B C and D E F, okay, A B upon D E equal to B C upon F D, okay, B C upon F D जो है क्या कहा जा रहा है इसमें कि will be similar, will be similar. बताइए कौन सा लगा है इसमें?
सी।
सी आंसर, मतलब angle B equal to angle D, बिल्कुल सही बात है। साइड एंगल साइड एक्सियम लग जाएगी इसमें। तो ये देखिए कॉमन एंगल यदि देखा जाए तो कौन है, बी है, और यहाँ पर कॉमन एंगल कौन सा है, डी है। तो angle B equal to angle D, बिल्कुल कॉमन एंगल पकड़ने की ट्रिक है ये, इसमें कॉमन एंगल रहता है। तो यहाँ पर देखिए कौन सा आंसर है इसका, थ्री आंसर, बिल्कुल सही है। आप लोगों ने भी शायद थ्री बोला ना, एग्जैक्टली थ्री आंसर करेक्ट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन, हाँ इसमें से कौन सा डेसिमल एक्सप्रेशन जो है रेशनल नंबर का, which of the following is the rational number expression.
One
देखिए 5.01001, बस यही है करेक्ट आंसर। देखिए यही है, क्यों है? क्योंकि इरेशनल नंबर का मतलब होता है बच्चों neither repeating non terminating, neither repeating non terminating, मतलब जो रुकता भी नहीं है और जो एक मतलब एक तरीके से टर्मिनेट भी नहीं होता, तो मतलब रुकता नहीं है। रिपीटिंग मतलब जो रिपीट नहीं होता। ये देखिए five point, four point five six one, ये क्या हो गया, तो टर्मिनेट हो गया। टर्मिनेट मतलब क्या होता है, रेशनल। क्या होता है, रेशनल। ये देखिए तो रिपीटिंग हो गया बिकॉज ये बार लगा तो zero point one two one two one two one two बार लग गया ना, तो रिपीट हो रहा, तो ये भी क्या रेशनल है, क्या ये रेशनल है। ये देखिए ये तो टर्मिनेटिंग है, ये रेशनल है, बट ना तो ये रुक रहा है ना तो ये रिपीट कर रहा है, मतलब नाइदर रिपीटिंग नॉन टर्मिनेटिंग, तो ये क्या होगा, इरेशनल। तो करेक्ट आंसर लिख लीजिए इसका, क्वेश्चन नंबर सेवेंथ है, नाइदर रिपीटिंग नॉन टर्मिनेटिंग। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन पॉलिनोमियल क्वेश्चन चैप्टर से आया है कि यहाँ पर आपको बताना है कि कितने नंबर ऑफ जीरोस हैं, तो काउंट कर लो, एक बार, दो बार, तीन बार, तो करेक्ट आंसर इसका कितना होगा, थ्री जीरोस होंगे। तो क्वेश्चन नंबर एट का भी थ्री होगा आंसर, सेवेंथ का भी थ्री था, एट्थ का भी थ्री है, बिल्कुल सही है अभी तक के आंसर हमारे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन मैंने आप लोग को इसकी शॉर्ट ट्रिक बताई थी, इसकी शॉर्ट ट्रिक बोली थी मैंने आपको कि डायरेक्टली बिना कुछ करे आप सॉल्व कर सकते हो। ये पचास है, है ना, इसका जस्ट आधा होता है, ये कितना होता है जस्ट इसका हाफ, तो ये फिफ्टी है, तो फिफ्टी का जस्ट हाफ कितना होगा, ट्वेंटी फाइव। तो करेक्ट आंसर ये कितना होगा, इन लोगों ने हमसे क्या पूछा है, then angle O A B, O A B तो इसको आंसर ट्वेंटी फाइव होना चाहिए, तो ऑप्शन नंबर कौन सा है यहाँ पे ट्वेंटी फाइव फर्स्ट है, तो नाइन्थ का आंसर नंबर फर्स्ट होना चाहिए, बिल्कुल सही है, नाइन्थ का फर्स्ट कर लीजिए, ओके। और याद रखिएगा, हमेशा इस चीज़ को याद रखिएगा, ये न्यूमेरिकल बहुत बार आया है कि अगर आपके पास ये ट्वेंटी फाइव है, ओके, तो ये एंगल जस्ट इसका डबल होता है, क्या होता है इसका डबल।
डबल।
एक चीज़ समझ लो, मतलब आप यहाँ से ये लाइन आप खींच दो तो ये भी ट्वेंटी फाइव होता है और ये भी कितना होता है ट्वेंटी फाइव, तो ये भी कितना होगा ट्वेंटी फाइव, मतलब ये जो चोंच वाला एंगल बन रहा है ये कितना बन जाएगा फिफ्टी, कितना बन जाएगा फिफ्टी, और जो इसका आधा होता है वो यहाँ पर बना करता है, ये देख रहे हो आधा कितना होगा फिफ्टी का ट्वेंटी फाइव, तो ये ट्वेंटी फाइव होगा।
Twenty five.
बोलो क्लियर हो गया।
Yes
चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टेन, जिसमें मिड पॉइंट आपसे पूछा गया है, तो इसका मिड पॉइंट क्या होगा क्वेश्चन नंबर टेन का बताइए।
second.
सेकंड, बिल्कुल सही, वेरी गुड बच्चों, बिल्कुल सही है, question number second correct answer इसका। चलिए अगला क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ में आपसे पूछा गया है, बताइए किस रेशियो में ब्रेक करता है, रेशियो बताइए।
Four
फोर्थ आंसर आपने बोला है। इलेवेंथ का फोर्थ नंबर देखिए, बिल्कुल गलत है। इलेवेंथ का आंसर है Third है भाई, इलेवेंथ का थर्ड करेक्ट आंसर है।
Third.
चलिए अब गलत हुआ है तो मैं इसको बता देता हूँ। इलेवेंथ का करेक्ट आंसर है क्या? थर्ड।
Third.
यस, इलेवेंथ का करेक्ट आंसर है थर्ड। चलिए देखिए करते हैं इस क्वेश्चन को, एक्सप्लेन कर देता हूँ किस तरीके से करेंगे इस क्वेश्चन को, देख लीजिए आप इसका सोल्यूशन। हाँ देखिए ये आपके सामने क्वेश्चन दिया गया कि the point that which divides the line segment, line segment divides the point this this initially internally in the ratio. कह रहा है वो पॉइंट बताओ जो इनको ज्वाइन करने वाली लाइन को इंटरनली टू रेशियो थ्री में ब्रेक करती है। तो देखिए क्या होता है, सबसे पहले आप ज्वाइन कर लो। एक पॉइंट आपके पास क्या दिया है जीरो कॉमा फाइव, दूसरा पॉइंट क्या दिया है फाइव कॉमा जीरो, और इसको ब्रेक करने वाला कोई पॉइंट आप मान लो यहाँ से, ये देखो पी मान लो, किस रेशियो में ब्रेक कर रहा है टू रेशियो थ्री, मतलब दो हिस्से यहाँ और तीन हिस्से यहाँ। तो आपको निकालना है पॉइंट पी के, तो पॉइंट पी के दो कोऑर्डिनेट मान लो एक्स और वाई। तो ये आपको बच्चों पता है एक्स, एक्स कितना होता है M one X two plus sorry M one X two plus M two X one, मतलब एम एम देखो भैया याद कर लो अच्छे से पहले, M one X two plus M two X one upon M one plus M two.
M two.
M one M two क्या रेशियो है, ये है कहलाता है एम वन और ये कहलाता है एम टू। तो एम वन मतलब कि टू किसके साथ जाएगा फाइव, टू जाएगा फाइव के साथ, किससे जाएगा टू जाएगा फाइव के साथ। तो टू इंटू फाइव कितना हो गया टेन, टू इंटू फाइव कितना हो गया टेन, और एम टू यानी थ्री किसके साथ जाएगा जीरो के साथ, तो टेन प्लस जीरो जीरो और नीचे कितना आ जाएगा थ्री प्लस टू या टू प्लस थ्री, तो टेन अपॉन फाइव, बोलो कितना आ गया टू आ गया, कितना आ गया टू, बोलो क्लियर है।
Yes.
तो टू में कितने ऑप्शन मैच हो रहे हैं, दो ऑप्शन मैच हो रहे हैं, मतलब अपन को वाई भी कोऑर्डिनेट निकालना पड़ेगा। तो चलिए अब वाई कोऑर्डिनेट का फॉर्मूला क्या होता है, वाई का होता है M one Y two plus M two Y one upon M one plus M two, ये फॉर्मूला होता है। तो एम वन अपने पास कितना है टू है, और वाई टू कितना है जीरो है, तो टू इंटू जीरो जीरो हो गया, प्लस थ्री इंटू कितना हो गया फाइव हो गया, अपॉन में टू प्लस थ्री कितना हो गया फाइव हो गया, तो आंसर कितना आया थ्री, तो करेक्ट आंसर बनेगा आपका two comma three is the correct answer. बोलो सी सही है ना, सो करेक्ट आंसर इसका होगा टू कॉमा थ्री।
Yes sir.
चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन बहुत ही सिंपल है, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व कह रहा है कि अगर ये लाइनें पैरेलल हैं तो के की वैल्यू बताइए। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व बताइए के की वैल्यू क्या होगी, क्या, क्या आई टू, देखते हैं क्या है टू, के की वैल्यू, के की वैल्यू टू, मतलब ऑप्शन नंबर फोर बोल रहे हैं, ओके ऑप्शन फोर कह रहे हैं वैल्यू टू आई है, तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का ऑप्शन नंबर फोर टू है कि देखते हैं नहीं देखते हैं, बिल्कुल सही है भाई, करेक्ट आंसर आपका यही है, ओके डन, एग्जैक्टली बिल्कुल सही है आपका आंसर।
Two. मतलब फोर वाला डी। हाँ हाँ।
चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखते हैं, the value of sine thirty cos sixty sine thirty sine thirty cos sixty, बताइए वैल्यू क्या है इसकी, वन वैल्यू कह रहे हैं इसकी, देखते हैं थर्टीन का फर्स्ट कह रहे हैं, ऑप्शन भी फर्स्ट है, वैल्यू भी वन है, बिल्कुल सही है भाई, आंसर वन है इसका, थर्टीन का फर्स्ट ही आंसर आएगा, ओके डन। चलिए नेक्स्ट देखते हैं अगला क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, थर्टीन तो हो गया, फोर्टीन की वैल्यू बताइए क्या होगी, जीरो, फोर्टीन की वैल्यू जीरो, वाकई सही बात है, कॉस नाइन्टी बैठा, कॉस नाइन्टी सबको लपेटे में ले लेगा, जीरो ही कर देगा, ओके सो करेक्ट आंसर फोर्टीन का देखते हैं, okay option number three, yes fourteen का option number three answer is zero, exactly बच्चों बिल्कुल सही जा रहे हैं आप लोग। चलिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन बताना है आपको ई का क्या होगा वैल्यू, बहुत ही सिंपल है, कितना?
Two two two.
To, second option to कह रहे हैं, ओके सेकंड है। देखिए ये कंफ्यूजन होता है बहुत ज़्यादा, ऑप्शन भी टू है और वैल्यू भी टू है, तो बहुत आराम से लगाइएगा, है ना।
हम्म हम भी
अब इन लोगों ने ए बी सी डी लिखते तो अच्छा लगता, ऑप्शन भी टू दे दिए, वैल्यू भी टू दे दिए, तो फिफ्टीन का टू देखते हैं, फिफ्टीन का टू बिल्कुल सही है, आंसर भी टू सेंटीमीटर है, ठीक है। अच्छा आप देखिए कितना अच्छा काम किया है बोर्ड में, देखिए आप कंफ्यूज ना हो, जब भी आप ऑप्शन लिखें तो आंसर लिख दें, आंसर 42 और option number two, option number two, आपके पास टाइम रहता है, ऑप्शन नंबर टू ऐसा लिख करके आ जाए, समझ गया ना। क्योंकि अब, अब ए बी सी डी आएगा तो बहुत बढ़िया बात है, ए बी सी डी आएगा तो बहुत बढ़िया बात है। या एक काम कर सकते हैं, जैसे आपके पास आंसर आए ना ऐसा आपके पास में देखिए, जैसे आपके पास में लिखने को आ जाए तो पहले आप लिख दो option number two answer forty two, answer forty two, option number four answer three, समझ में आया ना, जिससे समझ में आएगा सामने वाले को कि ऑप्शन इसने ही दे रखा है। और अगर ए बी सी डी करके आ गए तब तो मजे ही मजे, फिर सीधे ए बी सी डी जो भी आंसर है वो आप लिख दो। बट ऐसा कंफ्यूजन हुआ करे कि मैं इसको लिखूं कि इसको लिखूं, भाई आप दोनों लिख दिया करो। और याद रखना ऑप्शन जरूर लिखना, ऑप्शन जरूर लिखना, क्योंकि चेक ऑप्शन होता है पहले, क्या होता है चेक ऑप्शन, वैल्यू चेक नहीं होती है। समझ में आ गया, क्लियर हो गया। क्या होता है पहले ऑप्शन चेक होता है। मान लीजिए आपके आंसर में भी चार है और ऑप्शन भी चार है, ऑप्शन चार लिखा था, आंसर भी चार लिखा था, है ना, एक आंसर भी चार था, ऑप्शन भी चार था, बट करेक्ट आंसर दो आया है। क्या आया है?
तो
दो। अब आपने ऑप्शन नंबर चार लगाया, ऑप्शन नंबर चार में दो लिखा हुआ था, वैल्यू तो दो देनी चाहिए, बट आपने केवल चार लिख करके आ गए।
यस
अब बताओ सामने वाले इसको चार समझे कि दो समझे, प्रॉब्लम है ना। इसलिए आप क्या लिखोगे, आप लिखोगे यहाँ पे चार और आंसर क्या लिखोगे दो, जो भी है, समझ गया ना। तो थोड़ा सा चौकन्ने रहना यहाँ पे। चलिए देखिए क्वेश्चन नंबर 16 का ऑब्जेक्टिव बताइए, find the area of the circle whose circumference is 22। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, बहुत ही सरल क्वेश्चन है। बताइए क्या निकाला आपने, एरिया निकालना सर्कल का, उसकी सर्कमफेरेंस टू ट्वेंटी टू है। कितना आया आंसर? फर्स्ट आया है ए। पहला देखते हैं कि 38.5 सही है कि नहीं है। करेक्ट आंसर है बच्चों, वेरी गुड, 38.5 सेंटीमीटर स्क्वायर बिल्कुल सही है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 17 है, area of the quadrant of the circle is 38.5 centimetre square, तो इसका डायमीटर पूछा गया है। तो क्वाड्रेंट का एरिया दिया हुआ है, आपको पता होना चाहिए क्वाड्रेंट का एरिया कितना होता है, pi square by four, pi r square by four का वैल्यू यूज करके कितना 38.5, और इसका यूज करके सबसे पहले आप रेडियस निकालोगे और रेडियस के बाद आपको डायमीटर निकालना, पहले आर निकालोगे, आर के बाद कितना निकालोगे टू are. बोलिए कितना आया आंसर?
मतलब फोर्टीन
14 आया आपका आंसर। चलिए चेक करते हैं भाई साहब, तो 14 आंसर, क्या बात है भाई, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया रिस्पॉन्ड दिया आप लोगों ने। तो 14 आंसर बिल्कुल सही, एकदम मतलब बढ़िया paper जा रहा है आप लोगों का। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। A dice is thrown once, the probability of getting a prime number. Okay, prime number की प्रोबेबिलिटी, तो प्राइम नंबर कौन कौन होते हैं भाई? टू होते हैं, थ्री होते हैं और फाइव होते हैं। तो बिल्कुल सही बात है, थ्री बाई सिक्स बोले तो वन बाई टू, मतलब ऑप्शन नंबर फोर आया क्या?
Yes sir.
बिल्कुल सही है, तो करेक्ट आंसर है आपका option number four, one by two. Okay, तो यहाँ तक आप मैच कर लीजिए सबसे पहले कि ऑब्जेक्टिव में आपके कितने आए, अठारह में से सत्रह आए कि अठारह में सोलह आए या एटीन में से एटीन आए।
Yes. Today.
अगर एटीन में से एटीन आए तो एक्सीलेंट भाई। ओके, अब चलते हैं इसके बाद एसर्सन एंड रीजन आ चुका है, एसर्सन रीजन देखते हैं। तो एसर्सन रीजन पहला क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है। देखिए PQ is a given tangent to the circle with center O if at, at, at a point P. Triangle OPQ is an isosceles triangle with the angle OQP is equal to forty-five degree. ठीक है, हाँ, तो मतलब ये जो है थोड़ा सा जो क्वेश्चन इसमें आपको डायग्राम तो बनाना पड़ेगा। चलिए तो इसका डायग्राम हम बनाने की कोशिश करते हैं। चलिए देखिए क्या कह रहा क्वेश्चन यहाँ पे, यहाँ पे इनका क्वेश्चन का कहना है कि कह रहा है P Q is a tangent to the circle with centre O at point P. तो ये अपने पास में एक सर्कल है, ये हमने सर्कल बना लिया है। ओके, इसका सेंटर है और यहाँ से एक पॉइंट से टेंजेंट अपन ने डाल दिया। ये देखिए अपन ने टेंजेंट यहाँ से डाल दिए और ये पॉइंट क्या है, पी है, तो डेफिनेटली ये वाला पॉइंट क्या है, क्यू है। Okay, if O Q A O P Q is an isosceles triangle, तो कह रहा है कि यहाँ से और एक और टेंजेंट ले लीजिए। यस वेट, इसकी जरूरत कुछ नहीं है। हम्म, ये देखिए कह रहा है कि ओ पी क्यू, ओ है, ये पी है, क्यू है, कह रहा है कि ये आइसोसेलेस ट्रायंगल। कैसा ट्रायंगल है?
I
आइसोसेलेस। अब ट्रायंगल की बनावट पे मत जाओ बच्चों, क्योंकि मैंने तो ये सोच के बनाया नहीं था कि आइसोसेलेस है। अब जो बन गया सो बन गया, चलो अच्छी बात है। अब ध्यान से देखो बच्चों, ये है रेडियस और ये कितना होता है 90 डिग्री, ये कितना होता है 90 degree.
ninety degree.
अब कह रहा है कि अगर ये आइसोसेलेस ट्रायंगल है तो बेटा आइसोसेलेस मतलब दो साइड इक्वल है, तो एक ये साइड और ये साइड क्या हो गई, इक्वल। तो आपको पता है बच्चों की इक्वल साइड के अपोजिट जो एंगल हुआ करते हैं उनकी वैल्यू क्या होती है, इक्वल होती है।
Yes.
भाई ट्रायंगल में इक्वल साइड के अपोजिट जो एंगल्स होते हैं उनकी वैल्यू क्या होती है, इक्वल। तो इसके सामने का एंगल देखो कौन सा वाला है बेटा, ये वाला है, और इसके सामने का एंगल, हम्म, ये वाली साइड है। एक्चुअली अब दो एंगल इक्वल होंगे। अब देखो वैसे तो ये एंगल इक्वल हो चुका है, ये एंगल इक्वल हो चुका है, तो अब दो एंगल बचे हुए यही तो हुए ना। तो मतलब अगर ये एंगल इक्वल है तो ये भी एक्स होगा, तो ये कितना होगा, X होगा।
हाँ. X.
अब एंगल सम प्रॉपर्टी लगा देते हैं हम, आप जानते होंगे कि एक्स प्लस एक्स यानी कि टू एक्स, बोलो यस, और प्लस कितने डिग्री 90, ऊपर वाला इक्वल टू कितने degree 180 degree.
Yes.
So two x equal to one eighty minus ninety मतलब 90, तो एक्स इक्वल टू कितने डिग्री 45, मतलब ये भी 45 होगा और ये भी कितना होगा, 45 होगा।
Forty five.
तो कह रहा है isosceles then angle O Q P equal to 45 degree. O Q P बिल्कुल सही बात है, मतलब भैया एसर्सन सही है, एसर्सन सही है। अगला है if two tangent are inclined at 60 degree are drawn a circle of 3 radius 3 centimetre then length of the each tangent is 3 root three. भाई देखो दूसरा वाला जो है ये स्टेटमेंट कहा जा रहा है, तो ये तो बात पक्का पता चल चुकी है कि भैया इससे इसका कोई मतलब नहीं है, क्योंकि वो क्वेश्चन अलग है और ये क्वेश्चन अलग है, है ना। मतलब अगर दोनों सही हो गए तो आंसर बी आ जाएगा, मतलब both A and R are true but R is the not correct explanation of A. तो भैया हम अगला निकाल लेते हैं, क्या कह रहा है कि दोनों टेंजेंट है वो 60 डिग्री पर इंक्लाइन है। ये लीजिए भाई साहब, ये ले लीजिए, मान लीजिए एक टेंजेंट ये है और एक टेंजेंट ये है, दोनों टेंजेंट 60 डिग्री पर इंक्लाइन है, मतलब बीच का एंगल कितना होगा 30 30। तो भाई ये हो गया कितना डिग्री, 30 डिग्री। ओके, अब देखिए ये 30 डिग्री हो चुका है, यहाँ से इसको मिला दीजिए, यहाँ से इसको क्या कर दिया, मिला दीजिए। ये रेडियस कितनी है, 3 है, ये रेडियस कितनी है, ये एंगल कितनी डिग्री है, 90, ये एंगल कितनी डिग्री है, 90। अब थोड़ी ट्रिग्नोमेट्री लगाइए, देखिए ये अपने पास में ये एंगल है थीटा, थीटा के सामने की साइड को बोलते हैं परपेंडिकुलर, क्या बोलते हैं, परपेंडिकुलर। ओके, और 90 डिग्री के सामने की साइड होती है हाइपोटेनस, क्या होती है, हाइपोटेनस। और ये क्या होता है, बेस होता है, क्या होता है, बेस होता है। तो आपको क्या चाहिए, बेस चाहिए, क्या चाहिए, बेस। तो आप बेस्ट है क्या लगाइए, कॉस 30, क्या लगाएँगे, cos 30 equal to the base upon hypotenuse, base upon hypotenuse.
cos
बोलिए यस कि नो।
सर
<clears throat> एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, देखिए आपको यहाँ पे कॉस 30 मत लगाओ, आप टेन थर्टी लगाओ, क्या लगाओ, tan thirty.
P by
Yes, tan thirty is equal to perpendicular upon base, क्योंकि अगर कॉस लगा दोगे तो हाइपोटेनस आ जाएगा और इसकी वैल्यू हमको पता नहीं है, इसकी वैल्यू हमको पता नहीं है।
नहीं है हाँ नहीं
तो अपन किसमें किसमें खेलेंगे, परपेंडिकुलर में खेलेंगे और बेस में खेलेंगे।
बेस
तो tan thirty equal to perpendicular upon base. बोलिए परपेंडिकुलर कितना दिया है, 3, और बेस अपन को फाइंड करना, बोलिए यस और नो।
यस
ओके, तो टेन थर्टी कितना होता है, one upon root three equal to three by B. तो बी ऊपर चला जाएगा, तो बी इक्वल टू हो गया थ्री रूट थ्री। क्या बात है भाई, बिल्कुल सही है। तो दोनों ही स्टेटमेंट सही है, तो बोथ दो, both are true but this is not the correct explanation of A.
सर ऐसी B
तो बोलो इसका आंसर क्या होगा, बी होगा। ओके, तो देखते हैं इसका आंसर क्या दिया भाई साहब, बिल्कुल सही दिया, इसका आंसर बी दिया हुआ। ओके, तो करेक्ट आंसर 2 होगा इसका, नोट कर लीजिए इसको। चलिए डायग्राम भी बना लीजिए, आंसर कर लीजिए इसका, इसको नोट कर लीजिए। चलिए तो बच्चों अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है। हम्म, यस, <sighs> ये है क्वेश्चन नंबर 20। देखिए क्वेश्चन नंबर 20 क्या कह रहा है, all regular polygons of the same number of side are equal, such as equal equilateral triangle, square etcetera are similar. कह रहा है कि जो all regular polygon of same number of sides such as equilateral triangle, okay, square etcetera are similar. कह रहा है कि जितने भी रेगुलर पॉलीगन्स होते हैं, रेगुलर पॉलीगन्स, ठीक है ना, of the same number of sides such that such as equilateral triangle. तो भाई बात सही है, ये बिल्कुल सही लग रहा है। देखो आपके पास जैसे कि आप जैसे कि, आपके पास में चलो देखो, जैसे कि आपके पास मैं बात करूं, मैं ट्रायंगल की मैं बात कर लूँ तो आपके पास में ये देखो एक ट्रायंगल है जिसकी साइड है तीन तीन तीन, ये भी तीन है, ये भी तीन है, ये भी क्या है तीन है, ये इक्विलेटरल है, ये सिक्सटी है, ये सिक्सटी, ये सिक्सटी है। अब आपके पास एक बड़ा ट्रायंगल ले लिया, उसकी साइड है पाँच पाँच पाँच, बोलो यस और नो। तो यहाँ पे जो एंगल होगा वो भी कितना होगा, सिक्सटी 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 तो होगा ना, यस और नो। और आपको पता है कि अगर दो ट्रायंगल, ये एंगल भी कितना होगा, सिक्सटी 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 होगा। आपको पता है कि अगर एंगल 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 प्रॉपर्टी लगती है तो दोनों ट्रायंगल क्या होते हैं, सिमिलर होते हैं। क्या होते हैं, Similar.
Similar.
तो भाई ये बात तो सही है, तो पहला वाला कह दिया कि ये वाला बात बिल्कुल सही है ना, फर्स्ट वाली चीज़ हो गई कि ये बिल्कुल सही है। चलो आगे देखते हैं। हाँ, two polygons are said to be similar if their corresponding angles are equal and length of corresponding sides are proportional. कह रहा है सेकेंड पार्ट है, two polygons are said to be similar if their corresponding angles are equal and length of the corresponding sides are proportional. Okay, तो अब ये बात भी स्टेटमेंट सही है, तो दोनों स्टेटमेंट तो सही है, बट यहाँ पे ये समझना है कि कौन सा किसको जो है एक्सप्लेन कर रहा है। All regular polygons of the same number of sides such as equilateral triangle square are similar. Okay, देखिए करेक्ट आंसर है इसका फर्स्ट वाला, क्योंकि दोनों स्टेटमेंट सही है, ये असर्शन है ऊपर वाला, तो ये बात बिल्कुल सही है, और इसको ये चीज़ क्या करेक्ट एक्सप्लेन कर रही है, क्या कर रही है, करेक्टली एक्सप्लेन कर रही है। Two polygons are said to be similar, देखो ये ऑल के लिए है, ये क्या है, ऑल के लिए, और ये किसके लिए बोल दिया, टू के लिए, किसके लिए, टू के लिए। तो ये स्टेटमेंट हो गया सबके लिए, ये स्टेटमेंट हो गया सबके लिए। और आप समझाओगे, जैसे कोई चीज़ मैं समझाता हूँ तो मैं कितने एग्जाम्पल लेता हूँ, एक या दो लेता हूँ ना। अब भाई सिमिलरिटी समझानी तो दो तो लेनी पड़ेगा मेरे को, दो से ज़्यादा तो लूंगा नहीं मैं, यस और नो। तो ये जनरल हो गई, पूरी सबकी बात हो गई। अब उसको समझाने के लिए यहाँ पे मैंने किसका इस्तेमाल कर दिया, two polygons are similar if corresponding angles are equal and length of corresponding sides are proportional. बोलो यस और नो। तो करेक्ट आंसर क्या होगा इसका, both assertion and reason are true and R is the correct explanation of assertion. बोलो डन है, पक्का बात है।
Yes sir.
चलिए फिर आगे चलते हैं, अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अब तो आप मुझे आंसर बताइएगा, बोलिए। Two coins are toss simultaneously, find the probability of getting two heads. One by four आया, बिल्कुल प्यारे बच्चों देख लो, बिल्कुल सही आंसर है। ओके, फेवरेबल आउटकम आपका एक है और टोटल आउटकम चार है, तो प्रोबेबिलिटी कितनी हो जाएगी, वन बाई फोर। चलिए इसके और वाला भी करना था आप लोग को, एक लॉट है, बोलिए आंसर कितना बना,
ये तो अलग है क्वेश्चन ही अलग है।
क्या, a lot of twenty five balls,
हाँ तो ये इसका साथ ना और थोड़ी है।
यस नहीं, अच्छा हाँ क्वेश्चन अलग है, सॉरी, बताइए।
फोर बाई फाइव आएगा
फोर बाई फाइव करें इसका सर। ओके ट्वेंटी टू का, चलिए ट्वेंटी अपॉन ट्वेंटी फाइव, हाँ मतलब फोर बाई फाइव ही हुआ, ट्वेंटी अपॉन ट्वेंटी फाइव मतलब फोर बाई फाइव, बिल्कुल सही प्यारे बच्चों, बहुत बढ़िया, बहुत ज़बरदस्त जा रहे हैं आप लोग।
क्योंकि ट्वेंटी अपॉन ट्वेंटी फाइव है।
चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं। Two dice are thrown simultaneously at random, find the probability of getting a sum eight. Okay Okay, five by thirty six देख रहे हैं प्यारे बच्चे लोग, देखते हैं फाइव बाई थर्टी सिक्स, क्या बात है भाई, बिल्कुल सही आंसर है।
Five upon thirty
Five by thirty six is the correct answer. जो पेयर बनेंगे आपके दो छः तीन पाँच चार चार छः तीन और छः दो, ये बनेंगे आपके पेयर, तो करेक्ट आंसर आ गया कितना, फाइव बाई थर्टी सिक्स, सही है, बिल्कुल एकदम सही है। चलिए ये भी हो गया अपना। हाँ, prove that the tangent drawn at the end of diameter of a circle are parallel. कह रहा है कि शो करना, अरे भाई क्या है इसमें शो, क्या दिक्कत है, देखो tangent drawn at the end of diameter, तो ये देखो भैया डायमीटर के एंड पर है, बोलो यस और नो। अब दो आपने टेंजेंट ड्रॉ कर लिए, बोलो यस और नो। आपको पता है कि ये एंगल कितना होता है 90, ये एंगल कितना होता है 90, क्लियर है, और ये वाला भी कितना होता है 90।
नाइन
अब भैया आपने दो पैरेलल लाइन में ये जो एंगल होते हैं अल्टरनेट इंटीरियर एंगल होते हैं कि नहीं होते हैं, बोलिए होते हैं ना, और अल्टरनेट इंटीरियर एंगल दोनों इक्वल है कि नहीं है, अरे भैया तो दोनों इक्वल होंगे तो आंसर दोनों लाइनें आपस में क्या होंगी, और वो दोनों लाइनें क्या टेंजेंट ही तो है ना कि नहीं है, बोलिए यस और नो।
यस सर। हाँ। है। Parallel. Yes. Yes sir.
हाँ क्लियर हो गया, यस। तो इस तरीके से। अच्छा दूसरा तरीका एक और है कि आपके पास देखिए ये जो टेंजेंट बन रही है ये 90 है, ये पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट है, तो ये भी कितना है 90। तो आपको पता है इन दोनों का सम कितने डिग्री हो रहा है, 180 डिग्री, यस और नो। अगर कोई ट्रांसवर्सल जो है at the same side of a line अगर 180 सम प्रोड्यूस कर रहा है तो वो लाइनें आपस में क्या होती हैं, Parallel होती है।
Parallel.
तो दो तरीके हैं, चलिए कोई बात नहीं अगर नहीं कर पाए इसको तो आप जल्दी से इसको नोट कर लीजिए इसका सोल्यूशन। ओके ये नोट कर लीजिए, बस अल्टरनेट इंटीरियर एंगल की थ्योरी लग गई है और प्रूव हो गया है, डन। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 23 बन चुका है बच्चों से, अब करते हैं क्वेश्चन नंबर 24। यस ये देखिए क्वेश्चन नंबर 24 क्या कह रहा है, if P Q R is a right triangle isosceles triangle, right angle at R then find the value of sine P. भाई बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, बहुत ही सरल क्वेश्चन है। बोलो आंसर आ गया वन अपॉन रूट टू आया क्या?
Yes. नहीं शायद बनाया।
चलिए अगर वन, वन आया है, ओके देख लेता हूँ मैं भाई। यस देखिए correct answer one upon root two आएगा भाई, वन क्यों आएगा? देखिए आर पर ही राइट एंगल है, बोलिए हाँ है ना, और साथ ही साथ आइसोसेलेस बोल रहा है, क्या बोल रखा है? आइसोसेलेस, मतलब आइसोसेलेस मतलब आमने सामने की दो साइड्स इक्वल है। तो भैया आपको पता है कि दो साइड्स इक्वल हैं तो दो एंगल भी क्या होंगे, Equal होंगे।
Equal.
तो ये 90 यही बन गया, two x equal to ninety होगा, तो एक्स इक्वल टू कितना हुआ 45, तो ये भी हुआ कितना 45, ये भी हुआ कितना 40। अब आपसे बोला गया साइन पी, क्या बोला गया है? तो साइन पी मतलब साइन 45 इक्वल टू कितना हो जाएगा one upon root two. Any problem? तो ये हो जाएगा वन बाई रूट टू। जल्दी से इसको नोट कर लीजिए, ये आपका गलत हुआ है तो इसको सही कर लीजिए। Okay question number 24, so easy question, answer होगा इसका one by root two, done. चलिए आइए देखते हैं 24 पहला पार्ट हो चुका है। अब दूसरा पार्ट की बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 24 का। दूसरा पार्ट भी आप लोगों को करना कंपलसरी था। 5 कॉट ए इक्वल टू 8, तो value of the cos A के, यार बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, है ना। क्या बन गया 17 upon 15, 17 upon 15 देखते हैं, बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल एग्जैक्टली सही आंसर आप लोग का 17 अपॉन 15।
Seventeen ten.
तो अपने आपको 2 मार्क्स दे दीजिए, ये भी 2 मार्क्स का क्वेश्चन था। 17 upon 15 is the right answer. Okay ये देखिए डायरेक्टली आइडेंटिटी लग गई है, या तो आइडेंटिटी से भी कर सकते हैं या आप चाहें तो ट्रायंगल बना के भी कर सकते हैं इसको। 17 बाई 15 इसका आंसर आएगा।
चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, the quadratic equation has equal root. तो कंडीशन के की वैल्यू निकालनी, तो कंडीशन इक्वल रूट की कंडीशन होती है डी इक्वल टू जीरो। तो डी इक्वल टू जीरो का यूज करके आपको के की वैल्यू निकालनी है। बताइए के की वैल्यू कितनी आई आप लोग की? के की वैल्यू वन आई हुई है। यस बिल्कुल सही है, एग्जैक्टली भाई, क्या बात है, पूरे मार्क्स मिलेंगे आप लोग को। के इक्वल्स टू वन, तो D equal to zero, B square minus four A C equal to zero है। बी की वैल्यू फोर, ए की वैल्यू सी की वैल्यू पुट कर दीजिए, के इक्वल्स टू वन।
यस
चलिए अब आते हैं question number, section number C की तरफ। सेक्शन नंबर सी देखिए क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर सी। हाँ सेक्शन नंबर सी है find the zeros of the quadratic polynomial x square minus three x minus ten. तो सबसे पहले पॉलिनोमियल पी एक्स सपोर्ट करेंगे, सपोज करेंगे x square minus three x minus ten, और इसको हम जीरो के इक्वल करके दो रूट्स निकालेंगे, एक कहलाएगा अल्फा एक कहलाएगा बीटा। तो बच्चों रूट बताइए क्या है, five and five comma two, five comma minus two की फाइव एंड टू।
two minus two
okay, तो एक कहा आपने five comma minus two, check करते हैं रूट्स आए हैं फाइव कॉमा माइनस टू, क्या बात है, बिल्कुल सही है। और इसके बाद में फिर आपको रूट्स के बीच की रिलेशनशिप निकालना, तो एक निकली होगी alpha plus beta equal to minus B upon A and alpha plus B alpha into beta equal to C upon A. तो देखिए चेक करिए क्या रिलेशनशिप बिल्कुल माइनस थ्री और माइनस टेन आई है क्या, बिल्कुल सही है।
yes
और यहाँ पे साथ में लास्ट में लिखना है हेंस वेरीफाइड, क्या लिखना है, हेंस वेरीफाइड।
sir coefficient नहीं किया उसने कोफिशिएंट यही कहते हैं
ये नहीं क्या नहीं किया कोफिशिएंट किया तो है ना, ये सी अपॉन ए करा तो ये देखो ना माइनस टेन ऑब्वियसली
इसी कहते हैं। नहीं वो कांस्टेंट टर्म अपॉन
वही तो है, सी अपॉन ए हुए ना, सी अपॉन ए हो गया।
ठीक
So constant up upon A equal to minus ten upon one that is equal to minus ten, clear है ना। चलिए नोट कर लीजिए, यदि नोट करना आपको, ये रिलेशनशिप है आपकी, डन।
करें करें
चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, following figure depicts the park of the two opposite sides of parallel and left with right and left and right and semi circular in shape. It has seven metre wide track for walking. Okay, two friends Seema and Meena want, uh, went to the park. Meena said the area of the track is इतना. Is she right? कह रहा मीना ने इतना एरिया निकाला है पार्क का। देखो भाई कैसे निकालेंगे पार्क का एरिया। देखो सबसे पहले इस पार्क को दो हिस्सों में बांट लो आप, एक यहाँ से लेके यहाँ तक, एक यहाँ से लेके यहाँ तक। अब आपको पार्क का एरिया निकालना है, तो सबसे पहले ये जो आपको बैंड दिख रहा है ये कैसा दिख रहा है, रेक्टेंगल। क्या दिख रहा है ये, रेक्टेंगल।
Rectangle.
तो लेंथ इंटू ब्रेड्थ दो बार लगे, कितने बार लगेगा, टू टाइम्स।
Two times.
तो देखिए यहाँ से यहाँ तक आपके पास में कितना वन ट्वेंटी है, कितना है ये वन ट्वेंटी आपके पास यहाँ से यहाँ है।
One twenty.
<clears throat> तो मतलब वन ट्वेंटी, और जो बैंड है वो कितना है सेवन मीटर का है, मतलब यहाँ से यहाँ तक कितना है सेवन, तो मतलब one twenty into seven length into breadth, ये हो गया एक बार, बोलो हुआ कि नहीं हुआ।
Yes sir
और दूसरा प्लस प्लस one twenty into seven ऊपर वाला, ये भी तो है, हाँ या ना।
हाँ
तो one twenty into seven, one twenty into seven दो बार हो गए। तो ये देखो वन ट्वेंटी इंटू सेवन एक बार है ना, और फिर वन ट्वेंटी इंटू सेवन दो बार, तो उसी चीज़ को दो बार करोगे तो कितने जाए, टू टाइम हो जाएगी ना।
हाँ हाँ
तो डायरेक्टली क्या कर दिया, उसको ऐड कर दिया, मल्टीप्लाई कर दिया टू टाइम्स, बोलो यस और नो।
यस सर
अब आपके पास बचता है क्या, ये वाला एरिया। तो ध्यान से देखो ये आउटर इसकी ये सेमी सर्कल है, क्या बेटा ये सेमी सर्कल ये भी सेमी सर्कल है।
pi r
तो यहाँ से लेकर के यहाँ तक जो है बेटा आपके पास में, ये टोटल कितना है? सत्तर है। कितना है?
सेवेंटी
सत्तर। तो इसकी जो रेडियस बनेगी बेटा, आधी, यहाँ इसका कहीं ना कहीं सेंटर होगा, कहीं ना कहीं सेंटर होगा। तो रेडियस कितनी होगी? सत्तर का आधा सेवेंटी बाई टू बोले तो कितना? थर्टी फाइव बोलिए यस नो मतलब यहाँ से लेकर के यहाँ तक इसकी रेडियस कितनी?
यस
थर्टी फाइव ये तो हो गई बाहर वाले सेंटर की रेडियस, यहाँ से लेके मतलब यहाँ तक की रेडियस हो गई आपकी थर्टी फाइव।
फाइव
अब देखो एक अंदर भी सर्कल बन रहा है, बन रहा है छोटा वाला ना, कि नहीं बन रहा है?
हाँ हाँ
बोलो यस नो। तो अगर आपको एरिया निकालना है तो आपको क्या करना पड़ेगा? बाहर वाले सर, सेमी सर्कल में से अंदर वाले सेमी सर्कल क्या करना पड़ेगा?
माइनस
माइनस करना पड़ेगा। तो अंदर वाले सेमी सर्कल की रेडियस कैसे निकालता हूँ? ध्यान से देखना बेटा, ये टोटल यहाँ से यहाँ तक सत्तर है, है कि नहीं बोलो?
है
अब सत्तर में सात मीटर का ट्रैक ये वाला माइनस कर दो और सात मीटर का ट्रैक ये माइनस कर दो, मतलब सात इधर गया और सात इधर गया, तो बचा कितना बेटा? चौदह चला गया। तो सत्तर में से चौदह माइनस कर दिया, दस में से चार गए छः, और ये कितना बन गया? छः, है ना, छः में से एक गए पाँच, फिफ्टी सिक्स। और फिफ्टी सिक्स का आधा, क्योंकि रेडियस क्या होती है आधा, तो ट्वेंटी कितना हो गया? एट, ट्वेंटी एट, मतलब दो सेमी सर्कल आपको निकालने हैं, है ना।
एट हाँ।
दो बार आपको लिखना है, बाहर वाला सेमी सर्कल कितनी रेडियस का होगा बेटा? पैंतीस, और अंदर वाला सेमी सर्कल कितने का रेडियस?
हाँ। ट्वेंटी एट
ट्वेंटी एट, ठीक है ना। और उनके एरियाज को आपको माइनस करना। तो देखो ध्यान से, पाई पैंतीस का स्क्वायर और माइनस पाई ट्वेंटी एट का स्क्वायर।
यस
अब आप कहोगे सर यहाँ पर तो आपको pi r square by two लगाना था। अरे भाई बिल्कुल लगाना था, बट एक ही काम दो बार हुआ है। देखो ये आधा सर्किल है और ये आधा सर्किल, जब दोनों जुड़ जाएंगे तो क्या पूरा सर्किल नहीं बन जाएगा? तो इसलिए जो अपन को टू लगाना था वो अपन ने क्या कर दिया, एलिमिनेट कर दिया।
बन जाएगा
क्या कर दिया अपन ने? एलिमिनेट। क्योंकि देखो दो अपने पास सर्किल बन रहे हैं आधे, एक इधर का बन रहा है और एक इधर का बन रहा है, तो दो आधे सर्किल मतलब क्या हो गया, एक पूरा सर्किल, है ना।
हाँ
तो एक बाहर वाले सर्कल का एरिया और माइनस अंदर वाला, तो बाहर वाले की रेडियस कितनी, पैंतीस, तो क्या बन जाएगा पाई इंटू पैंतीस का स्क्वायर, और अंदर वाला सर्कल की रेडियस कितनी है अट्ठाईस, तो क्या बन जाएगा माइनस पाई इंटू अट्ठाईस का स्क्वायर। बोलो यस और नो?
यस
यस। तो देखो पाई इंटू थर्टी फाइव का square minus pi into twenty eight का स्क्वायर। बस बच्चों अब कुछ भी नहीं, अब इसको सॉल्व कर लो, यस और नो।
हाँ
तो सेवन टू जा कितना हो गया फोर्टीन, ये देखो हो गया कि नहीं हुआ। पाई की वैल्यू कितनी twenty two upon seven, अब बच गया अंदर कितना पैंतीस का स्क्वायर माइनस अट्ठाईस का स्क्वायर।
seven
तो भाई एक सौ बीस गुणे सात गुणे दो यानी एक सौ बीस गुणे चौदह कितना आ गया सोलह सौ अस्सी। बोलो यस और नो। अच्छा बाईस बटे सात कॉमन ले लिया। अब फॉर्मूला लगा दो a square minus b square, बोले a plus b a minus b, तो ए प्लस बी कितना होता है बेटा सिक्सटी थ्री, और ए माइनस बी कितना होता है बेटा पैंतीस में से अट्ठाईस जाएंगे कितना बचे सात बचेगा।
B
बोलो ये सेवन से सेवन क्या हो गया बच्चों कैंसिल, तो बचा क्या twenty two into sixty three that is equal to one three eight six, answer आ गया कितना three zero double six metre square. बोलो यस और नो। अब मीना क्या बोल रही है भाई, मीना कह रही जो एरिया है वो कितना है फोर जीरो डबल सिक्स, वो तो सीधे एक हज़ार ज़्यादा बता रही है।
सो मी
तो मीना सही बोल रही गलत बोल रही है?
गलत
मीना गलत बोल रही है। बोलो क्लियर हुआ? बोलो डन। तो नोट कर लो बच्चों जी प्लीज़ को। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन आया भाई ट्रिग्नोमेट्री का चमत्कार। यहाँ पे क्वेश्चन में देखिए क्या है, cot A minus cos A upon cot A plus cot A plus cos equal to cos A के माइनस वन। मतलब जो है क्वेश्चन में आपको क्या कहा जा रहा है, कॉसेक में लाओ। ओके, तो पहले ऊपर वाले पार्ट में आपको क्वेश्चन को किस में लेकर के आना है, कॉसेक में लेकर आना है। देखिए कैसे कर सकते हैं इसको। एक तो आपके पास में रेशनलाइजेशन का तरीका खुला हुआ है। दूसरा तरीका ये है कि आप यहाँ पर जो है कॉट को किसमें बदल लो, पूरा साइन और कॉस में बदल लो, ठीक है ना। चलिए सोल्यूशन देखते हैं किस तरीके से किया गया इसका। तो यहाँ पर देखिए कैसे किया गया, बड़ा ईजी क्वेश्चन है। ये देखिए cot A minus cos A, cot A plus cos A, cot A को लिख लिया cos A upon sine A और माइनस का कॉस ए है, cos A upon sine A plus का कॉस ए है। तो यहाँ से कॉस ए को मैंने कॉमन ले लिया पूरे में से, कितना बच गया one minus sine A upon one minus one upon sine A minus one, और यहाँ पे कॉस ए कॉमन लिया तो one upon sine A plus one, cos A cos A ऊपर से नीचे क्या हो गया, कैंसिल हो गया, तो बच गया one upon sine A minus one, one upon sine A plus one, तो आंसर आ गया cos A के minus one, cos A plus one.
one.
बहुत ही ईजी क्वेश्चन है बच्चों, अगर आपने इस क्वेश्चन को छोड़ दिया है तो अब आप इस क्वेश्चन को अब लगाएँगे तो आपको महसूस हो जाएगा ये हमने इस क्वेश्चन को क्यों छोड़ा। ये बहुत ही आरामदायक क्वेश्चन था। चलिए अगला वाला पार्ट करते हैं। अगला वाला पार्ट देखिए, अगला वाला पार्ट देखिए, tan A plus sine A है, tan A minus sine A है। ओके, क्या प्रूफ करना है देखिए, हमें प्रूफ करना है सेक ए प्लस वन और सेक ए माइनस वन। बिल्कुल वैसे ही क्वेश्चन है, साइन ए कॉमन ले लोगे आंसर आ जाएगा। तो ऊपर से देखिए sine A upon cos A और प्लस साइन ए, और नीचे भी क्या है sine A upon cos A minus sine A. Sine A ऊपर से कॉमन ले लिए, क्या बन गया one, one, one upon cos A छूट जाएगा ना भाई, साइन ए कॉमन लोगे क्या छूट जाएगा वन अपॉन कॉस ए, और वन अपॉन कॉस ए को क्या बोलते हैं सेक ए, तो सेक ए प्लस वन, और यहाँ पे साइन ए कॉमन आ गया, ये साइन ए और ये साइन ए, तो क्या बन गया one upon cos A minus का वन, मतलब सेक ए माइनस वन।
यस।
जल्दी से दोनों क्वेश्चन जिन बच्चों ने नहीं करे हैं, ओह ये क्या हो गया, तो जिन बच्चों ने ये क्वेश्चन नहीं करे हैं जल्दी से ये दोनों क्वेश्चन आप लोग अपनी कॉपी में कर डालिए। तो सबसे पहले पहला वाला पार्ट करिए, डन। चलिए देखिए बच्चों अगला क्वेश्चन तो मतलब बिल्कुल मैं ये समझ के रखो कि ये एग्जाम में बेसिक वालों को तो आना ही आना है, मतलब जो बेसिक वाले बच्चे paper दे रहे हैं उसमें ये वाला क्वेश्चन तो आपको मिलेगा ही मिलेगा। क्या कह रहा है, prove that root three is irrational. Okay, तो एक बड़ी सी मेथड थी, इससे अपन को प्रूफ अपन ने कराया था, उस मेथड से करना था। आप वो मेथड देख लो भाई क्या है। ओके, हम क्या मानते थे एज अ कॉन्ट्रेरी रिजल्ट, हम मानते थे कि ये मान लो रूट थ्री रेशनल है। क्या मान लेते रूट थ्री रेशनल है, मतलब root three can be written as A upon B, तो root three B equal to कितना हो गया ए, स्क्वायर कर दिया तो three B square equal to कितना हो गया ए हो गया। बोलो हाँ है ना, तो यहाँ से बी स्क्वायर इक्वल टू कितना हो गया ए स्क्वायर अपॉन थ्री। बोलो यस और नो।
हाँ।
अब ध्यान से देखो, अब समझ में आएगा आप लोग को, ये ए क्या इंटीजर है तो ए का स्क्वायर भी क्या होगा इंटीजर, नीचे भी क्या है बेटा इंटीजर, और बी भी क्या इंटीजर, इंटीजर अपॉन इंटीजर क्या आ रहा है इंटीजर आ रहा है।
हाँ।
अब इंटीजर अपॉन इंटीजर, इंटीजर कब आता है जब नीचे वाला ऊपर वाले का फैक्टर होता है, नीचे वाला ऊपर वाले का फैक्टर होता है, मतलब तीन, तीन किसको डिवाइड करेगा ए स्क्वायर को, इसका मतलब तीन किसको डिवाइड करेगा ए स्क्वायर को, मतलब three divides A square.
ए।
If three divides A square, इसका मतलब होगा थ्री किसको डिवाइड करेगा ए को, मतलब जो थ्री है वो उल्टा लिख दिया, जो थ्री है वो ए को डिवाइड करेगा, मतलब थ्री जो है ए को डिवाइड करेगा इस तरीके से, three divided by A, three divided by A. मान लो ए थ्री को डिवाइड करता है कितने बार सी टाइम्स, कितने बार सी टाइम्स, तो ए इक्वल टू कितना बन गया बच्चों थ्री सी, कितना बन गया इक्वल टू थ्री सी। बोलो क्लियर है? हाँ, अब ध्यान से देखो यहाँ पे कितना आया था three B square equal to A square था कि नहीं था, तो three B square, three B square equal to कितना है ए स्क्वायर, और अभी अभी मैंने बोला ए इक्वल टू कितना है थ्री सी है, तो मैंने कर दूँगा यहाँ पे three B square equal to A की जगह कितना है थ्री सी का होल स्क्वायर, बोलो होगा कि नहीं होगा, तो three B square equal to three का स्क्वायर हो गया नाइन, और ये कितना हो गया सी स्क्वायर।
स्क्वायर।
बोलो पक्की बात है।
यस।
चलो यहाँ से, तो अब यहाँ पे देखो ये अपने पास है बी स्क्वायर इक्वल टू बेटा नाइन सी स्क्वायर अपॉन कितना हो गया, थ्री हो गया कि नहीं हुआ? ये थ्री से कट जाएगा तो B square equal to three C square हुआ कि नहीं हुआ बोलो? ये देखो B square equal to three C square, भाई उनकी ट्रेन मेरे साथ साथ चल रही है, तो B square upon three equal to कितना हो गया बेटा सी स्क्वायर, बोलो यस और नो। अब देखो भाई क्या हो रहा है, बी स्क्वायर क्या है इंटीजर, बी स्क्वायर क्या है इंटीजर, थ्री बी क्या है integer, integer upon integer equal to C का स्क्वायर, सी भी क्या है बेटा integer, integer upon integer, integer कब आता है जब नीचे वाला, जब नीचे वाला इसको कंप्लीटली डिवाइड करे, बोलो यस और नो। भाई पढ़े होगे ना, चार में दो का डिवाइड करोगे इंटीजर अपॉन इंटीजर कब आता है इंटीजर, जब इसको कंप्लीटली डिवाइड करे, मतलब बी स्क्वायर को यहाँ पर थ्री कंप्लीटली डिवाइड करेगा, करेगा कि नहीं करेगा, मतलब बी स्क्वायर जो है थ्री से कंप्लीटली डिवाइड हो जाएगा, this means three divide B square, बोलो यस और no. Therefore three divides B also, करेगा कि नहीं करेगा, देयरफॉर थ्री डिवाइड बी। तो क्या हो गया भाई, हमको समझ में आ गया कि यहाँ पर जो थ्री है वो कॉमन रूट है किसका, ए का और बी का, है कि नहीं है, मतलब थ्री जो है कॉमन फैक्टर है ए का और बी का। और शुरुआत में हमने बोला था कि हमारे पास ए और बी को प्राइम है, क्या है ए और बी को प्राइम, मतलब हमारी जो स्टेटमेंट था वो गलत साबित हो गया कि नहीं हो गया, तो हम कहेंगे सॉरी सॉरी हमने जो स्टेटमेंट दिया था वो गलत हो चुका है, बोलो यस और नो, है ना, कॉन्ट्रडिक्शन आ गया है, है ना। But this contradict that fact that A and B have the no common factor other than one, क्योंकि शुरुआत में हमने माना है कि ए और बी को प्राइम है, को प्राइम ऐसे होते हैं जिसके केवल कॉमन फैक्टर क्या होता है वन, है ना, जिसको कोई कैंसिल नहीं कर सकता, उसको कॉमन फैक्टर वन होते हैं। बट यहाँ पे क्या हो गया, देखा हमने ए और बी का कॉमन फैक्टर क्या आ चुका है थ्री, बोले यस और नो। तो ये कौन सा स्टेटमेंट है, कॉन्ट्रेरी स्टेटमेंट है। कौन सा स्टेटमेंट है, contrary. This contradict, this contradict our assumption that root three is rational, so sorry root three, we conclude that root three is what, irrational. बोलो क्लियर है ना, मतलब रूट थ्री यहाँ पे क्या होगा, इरेशनल होगा। एनी प्रॉब्लम? चलिए तो देखा आपने एक क्वेश्चन तो भाई ऊपर तो बहुत बड़ा दे दिया है, नीचे वाला क्वेश्चन देखिए भाई साहब बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। नीचे वाला क्वेश्चन बहुत आराम से हो जाएगा। कह रहा है in containment of six sixteen member of march behind the army band of thirty two member. देखो भाई आपके पास में क्या है, छह सौ सोलह लोग हैं एक आर्मी ट्रूप के, और उनको बैंड के कितने लोग हैं, थर्टी टू लोग हैं। बैंड के कितने लोग हैं, थर्टी टू लोग हैं। कह रहा है the two groups are to march in the same number of columns. अब ये जो ग्रुप हैं जैसे बत्तीस लोग हैं, कितने लोग हैं, बत्तीस लोग हैं, तो अगर ये सोलह सोलह में अरेंज हो जाते हैं, कितने में, सोलह सोलह में, तो दो कतारें बनेंगी। बोलो बनेगी कि नहीं बनेगी? बनेगी ना। तो आपको बताना है कि इस, इस ट्रूप को, इन ट्रूप को टोटल कितने में अरेंज होना पड़ेगा, टोटल कितने में अरेंज होना पड़ेगा। आपको बताना है कि what is the maximum number of column, what is the maximum number of column which in which they can march. आपको बताना है कि इसमें कितने लोग एक बार में रहेंगे मैक्सिमम। तो एच सी एफ निकालते हैं क्योंकि एच सी एफ में हाईएस्ट निकलता है। क्या निकलता है, हाईएस्ट। बोलिए यस और नो। मतलब एक स्टॉक में एक, एक लाइन में कितने मैक्सिमम एलिमेंट रहेंगे, इसके लिए क्या निकालते हो आप, एच सी एफ। क्या निकालते हो, एच सी एफ। तो बहुत ही सिंपल कंसेप्ट है इसका। देखिए एच सी एफ निकालना है तो ये आपने देखिए सिक्स हंड्रेड सिक्सटीन को ब्रेक कर लिया, थर्टी टू को ब्रेक कर लिया, दोनों में जो कॉमन आ रहा है वो क्या आ रहा है, कितना आ रहा है, टू की पावर थ्री। कितना आ रहा है, टू की पावर थ्री। अरे कंफ्यूज हो गया क्या? अरे भाई two into two into two लिखा है ना, देखिए two into two into two into seven into eleven, बोलो हाँ।
और यहाँ पे देखिए दूसरा वाला जो पार्ट बना है two into two into two into two into two. अरे भैया एच सी एफ में कॉमन देखा जाता तो एक ये निकला, एक ये निकला और एक ये निकला। बोलो एच सी एफ कितना आएगा? एट आएगा। एनी प्रॉब्लम? डन ना? तो यस, इस तरीके से आपका एच सी एफ कितना आ गया, एट आ चुका है। चलिए अगला क्वेश्चन, बहुत ही प्यारा, बहुत ही सरल question. Prove that the length of tangent drawn from an external point of the circle are equal. यार इससे सरल क्वेश्चन तो कुछ होता ही नहीं है, है ना। तो यहाँ पे आपने सर्कल से टेंजेंट डाल दिया, यहाँ पे राइट एंगल डिग्री बन गया, यहाँ पे भी राइट एंगल बन चुका, बोलिए ऐसा नो। अब इसके बाद ट्रायंगल को कंस्ट्रक्ट करके देख लीजिए, लगा दीजिए, क्या लग जाएगा आपके पास? आपके पास लग जाएगी आर एच एस। क्या लग जाएगी?
R H
R H S. ये देखिए राइट एंगल है, बोलिए हाँ है ना। और ये क्या है? हाइपोटेनस। ये क्या है आपका?
I put
hypotenuse. ये क्या है आपका? हाइपोटेनस। और ये आपकी है, ये बन जाएगी साइड। क्या बन जाएगी ये? साइड। तो बाई आर एच एस कॉन्ग्रुएंसी से दोनों ट्रायंगल क्या हो जाएँगे? कॉन्ग्रुएंट। इसका मतलब पी इक्वल टू कितना हो जाएगा? पी बी। बोलिए क्लियर है?
yes
clear है? पक्का ना?
yes
okay, बहुत बढ़िया। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन है अगला, two x plus three y equal to eleven and x minus two y equal to minus twelve. Algebraically solve करना है, तो सबसे पहले एक्स और वाई की वैल्यू निकालनी है। जल्दी बताओ क्या वैल्यू निकाले हो?
value आई है
एक्स और वाई की क्या वैल्यू निकली है, जल्दी बताओ।
फाइव और minus
x और वाई की वैल्यू निकली है फाइव और, अरे तो फाइव किसकी, एक्स की निकल गई, Y की।
minus two Y Y
तो भाई सही बोलो ना यार, पहले एक्स की बोलते हैं।
Y की five
हाँ, तो पहले एक्स की वैल्यू है माइनस टू और वाई की वैल्यू कितनी है? फाइव। हाँ, तो माइनस टू और फाइव, माइनस टू और five, बिल्कुल सही है।
five
अब कह रहा है भाई कि माइनस टू और फाइव तो वैल्यू निकल चुकी, कह रहा अब एम की वैल्यू निकालो। क्या निकालो? एम की value.
M की value
अगर ऐसा है तो भैया पुट कर दो, यहाँ पे वैल्यू पुट कर दो, तो एम की वैल्यू आ गई।
putting the value
बोलो एम की वैल्यू कितनी आई है?
minus one
<coughs> माइनस वन। क्या बात है, बिल्कुल सही है। तो करेक्ट आंसर आ चुका आपका माइनस वन, एग्जैक्टली। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, देखिए, If the sum of the first 14 terms of the AP is 1050, if the first term is 10, 20, first term is 10, find the 20th term. तो सबसे पहले भैया आपको 20वां टर्म फाइंड करना है। क्या फाइंड करना है? 20वां टर्म। अब देखिए पहला टर्म आपको दिया गया, बट यहाँ पे कॉमन डिफरेंस आपको दिया नहीं गया है, कॉमन डिफरेंस आपको नहीं दिया गया है, बट यहाँ पे सम की एक्सप्रेशन आपको दी गई है। तो सम की एक्सप्रेशन करके आपको सबसे पहले क्या निकालोगे? कॉमन डिफरेंस डी। क्या निकालोगे? कॉमन डिफरेंस डी, डी। उसके बाद आपको sum of the first twenty eight term find करना। बोलो किसी ने कर लिया?
नहीं किया
किसी के पास आंसर है? अच्छा बना नहीं है, चलिए कोई बात नहीं, देखिए कैसे करेंगे। देखिए सबसे पहले आपको फोर्टीएथ टर्म्स तक का सम कितना दिया? दस सौ पचास। कितना दिया है? दस सौ पचास। आपको कॉमन डिफरेंस आपने डी मान लिया, तो फॉर्मूला क्या होता है बेटा? फोर्टी एन टर्म का N by two, two A plus N minus one into D. बोलो होता कि नहीं होता? And this is given equal to कितना? Ten zero one zero five zero. बोलो ऐसा नो। अब इसको सॉल्व कर दो बच्चा, डी की वैल्यू कितनी आ गई? टेन आ गई। कितनी आ गई डी की वैल्यू? टेन। अब इसके बाद आपको क्या निकालना है? आपको निकालना है ट्वेंटी एट टर्म्स का सम। क्या निकालना है? ट्वेंटी एट टर्म्स। तो आपने एक फॉर्मूला पढ़ा है S twenty equal to S N equal to होता है N by two, N by two. तो ट्वेंटी बाई टू पहला term plus last term, last term कौन सा है? ट्वेंटी है। बोलिए ऐसा नो। तो एस ट्वेंटी के लिए आपने लास्ट टर्म निकाल लिया, कितना? ए ट्वेंटी कितना आ गया? दो सौ। कितना आ गया?
दो
फिर फॉर्मूला लगा दो S twenty equal to N by two, बोले ट्वेंटी बाई टू, पहला टर्म कितना है बेटा? टेन, और लास्ट टर्म कितना है? दो सौ। बोलो यस और नो। आंसर कितना आ गया? दो हज़ार एक सौ। जल्दी से नोट कर लो बेटा इसको, सॉल्व कर लो इसको।
चलिए बच्चों, अगला क्वेश्चन देखिए, कह रहा the first term of an AP, the first term of an AP is five, मतलब भैया ए की वैल्यू कितनी है, फाइव दी हुई है, and the last term is equal to forty five, मतलब ए एन इक्वल टू कितना बेटा forty five, and the sum is, sum is four hundred, और आपको सम कितना दिया four hundred. Find the number of terms and the common difference. तो दो चीज फाइंड करनी है, एक तो आपको नंबर ऑफ टर्म्स फाइंड करना और कॉमन डिफरेंस। तो बताइए आया आपका एन की वैल्यू कितनी आई बताइए, नंबर ऑफ टर्म्स सिक्सटी और कॉमन डिफरेंस कितना, अच्छा एन इक्वल टू सिक्सटीन, बिल्कुल सही। कॉमन डिफरेंस कितना एट बाई थ्री, बिल्कुल सही है। देख लीजिए कोई दिक्कत क्या है, एक बार एक्सप्लेन कर देता हूँ कैसे करना है। देखिए सबसे पहले आपको देखिए आपको सम दिया है फोर हंड्रेड, कितना दिया है सम फोर हंड्रेड, तो एन बाई टू पहला टर्म प्लस लास्ट टर्म आपको दिया है, तो five n equal to eight hundred हो, fifty n equal to eight hundred हो गया, तो एन इक्वल टू सिक्सटीन हो गया। अब इसके बाद एंथ टर्म आपके पास कितना फोर्टी फाइव, एन टर्म आपके पास कितना है फोर्टी फाइव, और एन कितना आ चुका है सिक्सटीन, बोलो यस और नो। तो a plus n minus one into d मतलब a plus five plus fifteen d equal to कितना फोर्टी फाइव। सॉल्व करके डी की वैल्यू क्या आ गई eight upon three. Okay clear है, नोट कर लीजिए। अगला क्वेश्चन देखिए बच्चों, question number thirty three. Question number thirty three क्या कह रहा है बच्चों, as observed from a top of seventy five metre high lighthouse above the sea level, the angle of the depression of the two ships are thirty and forty five. मतलब दो शिप आप देखे जा रहे हैं, पहले शिप का एंगल कितने डिग्री है थर्टी, थर्टी कितने डिग्री है थर्टी, पास वाले का शिप का एंगल होगा थर्टी और दूसरे वाले का कितना है forty five. One ship is exactly behind the other on the same side of the lighthouse in the straight line, find the distance between the two ships. बताओ भाई दोनों शिप के बीच की दूरी कितनी निकाली हो?
सर वो निकाला था
सर वो गलत।
अरे दूरी कितनी निकाली, निकालते बनी कि नहीं बनी?
बनी।
तो कितनी आई दूरी बताओ जल्दी से।
सर सेवेंटी फाइव ब्रैकेट में x
सेवेंटी फाइव ब्रैकेट में
seventy five root three seventy five bracket में root
minus
three minus one.
Root three minus one.
चलो यही सुनना था मुझे। सेवेंटी फाइव ब्रैकेट में root three minus one check करते हैं, क्या बात है भाई, बिल्कुल सही है, फुल मार्क्स मिलेंगे अगर आपने इतना लिख दिया तो आपको सेवेंटी फाइव ब्रैकेट में रूट थ्री माइनस वन। तो कैसे करना है देखो बेटा, कैसे करना है देखिए समझिए। सबसे पहले आपको जो पास वाला एंगल बनेगा वो कितना बनेगा फोर्टी फाइव, कितना बनेगा, और दूर वाला एंगल आपका कितना बनेगा थर्टी।
फोर्टी फाइव
तो पास वाला एंगल आपका फोर्टी फाइव बन गया, दूर वाला आपका थर्टी बन गया। तो पहले फोर्टी फाइव वाले ट्रायंगल में देखिए सीडी निकाल लिया आपने, सीडी बोलो यस और नो, और दूसरे वाले ट्रायंगल में आपको इसको अननोन है, बोलो यस और नो, तो अननोन है तो tan thirty equal to perpendicular upon base, tan thirty equal to perpendicular कितना है सेवेंटी फाइव, और बेस कितना बेटा बी से लेके डी, बी से लेके डी, तो यहाँ से हो गया बी से लेके डी, बी से लेके डी आपने सॉल्व कर लिया कितना सेवेंटी फाइव रूट थ्री। अब देखिए आपको बी सी चाहिए, क्या चाहिए बी सी, तो आज जो टोटल बी डी आया है उसमें से सी डी को क्या कर दोगे माइनस कर दोगे, तो बी डी आपके पास कितना आ चुका है सेवेंटी फाइव रूट थ्री, ओके, और जो आपके पास में सी डी आया था वो कितना था सेवेंटी फाइव, तो seventy five root three minus का seventy five, seventy five common ले लीजिए, आंसर कितना आ गया root three minus one, done, बोलो बन जाएगा ना। चलिए अगला क्वेश्चन किसको बेटा? नहीं, इसको अब देखो, इसको सॉल्व करने का तरीका ये है, इसको यदि सॉल्व करना है तो सेवेंटी फाइव मल्टीप्लाई, बेटे को रूट थ्री कितना होता है? One point seven three, one point minus का कितना?
seven
वन, तो seventy three multiply by zero point seven three, बोलो ऐसा नो। अब जीरो पॉइंट सेवन थ्री को सॉल्व कर दो, जीरो पॉइंट सेवन थ्री को बेक कर दोगे तो अपन कितना हंड्रेड आ जाएगा, तो ये बन गया सेवेंटी थ्री, इधर पे कितना seventy three, whole divide by कितना हंड्रेड, तो सेवेंटी थ्री का सेवेंटी थ्री से मल्टीप्लाई कर दो, सेवेंटी थ्री का स्क्वायर आ जाएगा, ओके, और डिवाइड बाई हंड्रेड कर देना, ठीक है ना।
हाँ।
वैसे मैं कहूँगा आपको यहीं तक लिख करके आ जाओ जब तक कि आपको रूट थ्री की वैल्यू नहीं दी गई है। अगर क्वेश्चन में रूट थ्री की वैल्यू दी गई है तो आपको सॉल्व करना पड़ेगा, ओ दी गई है तो आपको पूरा सॉल्व करना पड़ेगा। और डेसिमल के कितने डिजिट, एक दो तीन, तो आपको तीन डिजिट तक ही सॉल्व करना पड़ेगा। बोलो क्लियर है ना?
अच्छा ऐसा
यस। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर। ओके, हाँ, इफ भाई थेल्स थ्योरम है, क्या है? बीपीटी है, क्या है ये?
हाँ
बीपीटी है, तो आई थिंक सबसे बन गई होगी। If a line drawn parallel to the one side of the triangle intersect the two other side in the same in the distinct point, then prove that the two other two other two sides are divided in the same ratio. Okay, तो ये बीपीटी का है, मैंने आपको बीपीटी को बहुत प्यार से बहुत अच्छे से करवा रखी है बीपीटी, आई होप आपको बनती होगी। और बाकी सिस्टमेटिक करने का तरीका ये देखिए, इसको देख लीजिए, कंस्ट्रक्शन करना पड़ता है, फिर आपको चार पार्ट में एरिया निकालना पड़ता है, दो एरिया लेफ्ट के और दो एरिया राइट के, दोनों को डिवाइड करने पड़ते हैं। फिर इसके बाद आपका लगता है फॉर्मूला कि सेम बेस और सेम पैरेलल के बीच में बनने वाले ट्रायंगल का एरिया क्या होता है, सेम होता है, तो नीचे वाले दोनों ट्रायंगल सेम हो जाते हैं, इससे कि दोनों रिजल्ट जो आपके पास में आए हुए हैं वो इक्वल हो जाएंगे। बोलो क्लियर है?
Yes sir.
चलो बहुत बढ़िया, तो ये बात हो गई। अगला क्वेश्चन करते हैं अपने पास थर्टी फाइव, थर्टी फाइव ये देखिए, ओहो, find the area of the shaded region A P D. ध्यान से देख लेना भाई, ए पी डी मतलब आपको इस शेडेड रीजन का एरिया निकालना है। ओके, अब मैं आपसे चारों एरिया पूछूंगा यहाँ पे अलग अलग, देखिए चारों एरिया मैं आपसे अलग अलग पूछूंगा। तो सबसे पहले मुझे ए पी डी का एरिया बताइए जिन लोगों ने निकाल लिया है, ए पी डी का एरिया निकालिए, A P D,
A P D
मैंने total निकाला।
A P D, find the area of the shaded region A P D. नहीं बेटा टोटल से काम नहीं चलेगा, ए पी डी का अलग निकालना है, ए क्यू बी का अलग निकालना है। देखो ए क्यू बी कहाँ है, ए क्यू बी ये है ए, ये है क्यू, ये है बी, बिल्कुल छोटा वाला, बिल्कुल सही बात है। फिर इसके बाद बी आर सी कहाँ है, ये देखिए बी है, ये आर है और ये क्या है, सी है, इसका भी निकालना है। फिर इसके बाद सी एच डी, ये है सी, ये है एस, ये है डी। अरे भैया तो इसमें क्या सोचना है, ये और ये दोनों इक्वल एरिया के होंगे कि नहीं होंगे, बोलिए यस और नो।
हाँ यस सर।
तो भाई दो एरिया तो इक्वल हो जाएंगे। और फिर A P D, A P D, देखिए ए पी डी क्या बनेगा, सेमी सर्कल, क्या बनेगा, सेमी सर्कल। और यदि आप इसकी बात करें कि टोटल रेडियस कितनी बनेगी, देखो भाई साढ़े तीन है, ये भी क्या three point five, three point five, three point five कितनी होगी, सात, और सात और सात कितना हो गया चौदह, चौदह का आधा कितना हो जाएगा सात, कितना हो जाएगा सात, तो मतलब इसका एरिया हो जाएगा pi r square by two. बोलो बनेगा कि नहीं बनेगा, pi r square by two, पूरा एरिया हो जाएगा pi r square by two. Clear है। अब इसमें से आपके पास ये दो एरिया माइनस होंगे, ये दोनों सेमी सर्कल क्या होंगे, माइनस होंगे, माइनस दो बार ये दो लगा दिया, pi r square by two, यहाँ पे रेडियस कितनी बनेगी, थ्री पॉइंट फाइव का आधा, थ्री पॉइंट फाइव का आधा, भाई थ्री पॉइंट फाइव तो डायमीटर है ना, थ्री पॉइंट फाइव का हाफ इंटू थ्री पॉइंट फाइव है ना? Three point five by two का होल स्क्वायर, बोलिए यस और नो।
यस।
और ये हो गया पाई आर स्क्वायर अपॉन में कितना हो गया बेटा? टू। कितना हो गया अपॉन में? टू। तो टू से टू क्या हो जाएगा? कैंसिल हो जाएगा। टू से टू क्या हो जाएगा? कैंसिल हो जाएगा। बोलो क्लियर है?
हाँ।
एनी प्रॉब्लम? तो ये इस तरीके से इसको करना है। आइए देखते हैं इसका आंसर्स क्या है। देखिए सबसे पहले देखिए area of the shaded region आपको निकालना है, area of the shaded region. Okay, सबसे पहले देखिए एरिया है बी आर सी का। बी आर सी मतलब सबसे बड़ा एरिया आई थिंक। देखिए बी है, आर है, सी है। ओके, ये बी आर सी है, इधर दो पेन दो।
पेन दो पेन।
हाँ देखिए सबसे पहले आपके पास में क्या है, यहाँ पे बी आर सी है, तो बी आर सी का शेडेड, क्योंकि शेडेड एरिया में आपके सामने कौन कौन है, देखो ये वाला पार्ट है कि नहीं है, बोलिए हाँ है ना।
यस।
तो इसका सेमी सर्कल का इसका रेडियस कितनी होगी, सेवन बाई टू, कितनी होगी, सेवन बाई टू। तो सेवन बाई टू लेकर के देखिए इसको जोड़ दिया है पाई आर स्क्वायर। तो देखिए B R C equal to one by two, one by two pi into seven into seven. एक मिनट बेटा, ये पूरा बड़ा वाला एरिया निकाल दिया। किसका निकाल दिया? पूरा बड़ा वाला एरिया, हाँ सबसे बड़े वाले का एरिया निकाल दिया है। फिर इसके बाद में ए क्यू बी को माइनस कर दिया है, सी एस डी को माइनस कर दिया, क्योंकि जो दो छोटे छोटे उनको क्या कर दिया गया है, माइनस। दो छोटे छोटे क्या कर दिया गया है, माइनस।
माइनस।
और ये लास्ट में जो ब्लैक वाला पोर्शन है जो नीचे गया है इसको प्लस कर दिया है। इसको क्या कर दिया है, प्लस। एक बार फिर से समझो, सबसे पहले ये एरिया ले लिया, बोलो यस।
हाँ।
ये वाले को क्या करोगे, माइनस।
Minus.
ये वाले को क्या करोगे, माइनस। और ये वाले को क्या करोगे, प्लस।
Minus. Plus.
बस हो गया। तो ये काम कर दीजिए, आपके पास टोटल एरिया इसका आ गया है। आप लोग एक बार मैच कर लीजिए, आपने जो टोटल एरिया निकाला है, क्या आंसर 86.625 आ रहा है कि नहीं आ रहा है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा 86.625, ठीक है।
Yes sir. Six two five.
चलिए नोट कर लीजिए। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन देखिए, the internal and external diameter of a hollow spherical vessel is 16 centimetre and 12। तो बेटा कुछ ऐसा है, ये आपका जो हॉलो स्फीयर है इसका जो इंटरनल डायमीटर है 12 है, तो 12 का आधा बोलो कितना होगा, 6 होगा। और जो बाहर वाले का है 16 है, तो बाहर वाले का डायमीटर 16 है, तो बाहर वाले की रेडियस बोलो कितनी होगी, 8 होगी, होगी ना, मतलब बाहर तक वाली रेडियस कितनी हो जाएगी, 8 हो जाएगी। ये हो गया अपने पास एक कटोरा बन चुका है भाई साहब, ठीक है ना, ऐसा इस टाइप का। टेनिस की बॉल को फोड़ दो तो ऐसी बन जाती है, बिल्कुल नारियल एग्जैक्टली। तो भैया आपके पास 16 एंड 12 सेंटीमीटर रिस्पेक्टिवली है ना। If the cost of the painting 1 centimetre square of the sphere surface area at a rate of rupees 5, मतलब भाई साहब जो रेट आपको दी गई है वो क्या दे रखी है, 1 सेंटीमीटर स्क्वायर का जो कॉस्ट है वो कितना है, पाँच रुपए। कितना है, पाँच रुपए है। Find the total cost of the painting of the vessel all over. आपको पूरा इसको पेंट करना है, बताओ क्या होगा। तो मैंने बेस्ट तरीका बताया था, इसको सॉलिड को पकड़ करके आप पेंट के कलर के डिब्बे में डाल दो, बोलो ऐसा नो।
अंदर का होगा।
अब देखो, अब जो आपके पास में जो कलर आएगा वो बोलो ये बाहर वाले कटोरे पे आएगा कि नहीं आएगा, और अंदर वाले पे आएगा कि नहीं आएगा, बोलो हाँ आएगा ना, अंदर वाले पे भी आएगा।
आएगा।
मतलब बाहर वाले का कट सरफेस एरिया कितना, टू पाई आर स्क्वायर कितना होता है।
Two five.
अच्छा कौन सी रेडियस लगेगी, बड़ी वाली, कौन सी रेडियस लगेगी, बड़ी वाली। फिर अंदर वाले में टू पाई आर स्क्वायर, बोलो कौन सी लगेगी, छोटी वाली, हाँ है ना। और ऊपर ये जो छल्ला बनेगा भाई साहब, ये देखो है ना, ये कैसे निकालोगे, ये निकलेगा बड़ा वाला सर्किल माइनस छोटा वाला, मतलब pi capital R square minus pi small R square, इस तरीके से करके आप निकालोगे।
बड़ा माइनस छोटा R square.
बोलो क्लियर हो गया ना।
Yes.
तो चलिए अब इसको सॉल्व करते हैं भाई साहब, देखते हैं इसका आंसर क्या होगा।
ये देखिए तो सबसे पहले देखो बाहर वाला है टू पाई आर स्क्वायर, बोलो क्लियर, छोटा वाला two pi small R square, और फिर पाई कटोरा वाला जो एरिया, ये जो बाउंड्री बन रही है, है ना, ये वाला कितना हो जाएगा पाई बड़ा आर स्क्वायर माइनस छोटा आर स्क्वायर।
Yes.
तो भाई पूरे में से पाई कॉमन है, पाई ले लिया कॉमन, देखो पाई, बोलो अंदर कितना बच गया two R square, two into R square, R कितना है एट, आर कितना है एट, तो एट का स्क्वायर इंटू टू, और फिर देखो are in R square into कितना हो जाएगा टू हो जाएगा, है ना। तो सिक्स का स्क्वायर छोटा रेडियस इंटू कितना हो गया टू, पाई तो बाहर है, आर का स्क्वायर माइनस स्मॉल आर का स्क्वायर, एट का स्क्वायर माइनस सिक्स का स्क्वायर। बेटा पूरा सॉल्व कर लो, आंसर इसका कितना आ गया area seven one five point nine two, seven one five point.
Nine
Nine two.
अब जो आपको एरिया मिला है बेटा, कॉस्ट है पाँच रुपये है एक मीटर स्क्वायर की, एक सेंटीमीटर स्क्वायर की, बोलो हाँ।
Yes.
तो टोटल इतने सेंटीमीटर स्क्वायर की कॉस्ट निकालने के लिए इतने में काय का मल्टीप्लाई करो, फाइव का मल्टीप्लाई कर दोगे आ जाएगा। बोलो क्लियर है ना। तो इस तरीके से इसको सॉल्व करना है, ठीक है ना। बोलो डन, क्लियर है, कर लोगे तो आंसर शीट मैं आपको ग्रुप में दे दूँगा, आप लोग पूरे इसको सॉल्व कर लेना।
Yes.
चलो अगले क्वेश्चन की ओर देखते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये देखो भैया,
G.
Case study point number one, I hope आप लोगों ने केस स्टडी कर ली होगी, ठीक है ना।
Yes.
तो point number one case study, अ, करते हैं, बेटा बाहर जाके बात कर लो। तो केस स्टडी, अ, सॉल्व करते हैं, आइए देखते हैं क्या कह रहा है केस स्टडी में। In a classroom four student Sita, Geeta, Rita and Anita are sitting, है ना, <clears throat> ए तीन कॉमा चार। तो देखो बेटा ए की पोजीशन क्या है तीन कॉमा चार, एक्स में तीन है, वाई में कितना है चार है, ये हो गई सीता। कौन हो गई ये सीता। फिर इसके बाद है गीता, गीता क्या पे छः कॉमा सेवन पे बैठी है, देखो ये गीता यहाँ पे सिक्स कॉमा सेवन, बिल्कुल सही बात है, बी पॉइंट पर बैठी है गीता। इसके बाद में सी है नाइन कॉमा फोर पे, देखो सी पे बैठी हुई है कौन है, रीता है, हाँ रीता है, ओके यहाँ पे रीता बैठी हुई है। एंड लास्ट में कौन है, अनीता, ये देखिए सिक्स कॉमा वन पे बैठी हुई है, बहुत बढ़िया।
Anita.
Then a new student Anjali join the class. इसके बाद अंजलि कहाँ जाती है, देखिए अंजलि की अभी पोजीशन का पता नहीं है, है ना। अंजलि देखिए, teacher tell Anjali to sit in the middle for the four student. Teacher ने कहा है अंजलि को कि तुम जो है चारों स्टूडेंट के बिल्कुल बीचों बीच में बैठ जाओ, समझ गए ना। तो देखिए सबसे पहले इसको ज्वाइन कर दीजिए, फिर पता चलेगा कि वो कहाँ पर बैठेगी, है ना। ये देखिए अपने पास में इससे इसको ज्वाइन कर दिया, ए से लेके बी को ज्वाइन कर दिया, फिर ए से लेके डी को ज्वाइन कर दिया, ओके, बी से लेके सी को ज्वाइन कर दिया और सी से लेके डी को ज्वाइन कर दिया, ओके। चलो बोल क्लियर है। अब ये जो अंजलि होती है ना वो इन दोनों के डायगोनल के इंटरसेक्शन पॉइंट पे बैठेगी, तो ये इसका डायगोनल है, बोलो हाँ या ना, और ये इनका इंटरसेक्शन पॉइंट है, बोलिए यस और नो। तो डायगोनल इंटरसेक्शन पॉइंट देखिए ये है क्या है सिक्स है और इसकी पोजीशन क्या है फोर है, तो मतलब अंजलि कहाँ पे बैठेगी सिक्स कॉमा फोर, क्योंकि अंजलि की पोजीशन यहाँ से चारों से इक्वल डिस्टेंस पे होगी, बोलो होगी कि नहीं होगी, Yes.
Yes.
Calculate the distance between Sita and Anita. अब कह रहा है सीता और अनीता के बीच के डिस्टेंस फाइंड करो। देखो भैया सीता कहाँ बैठी हुई है, नाम लिख देता हूँ, यहाँ पे ए पे बैठी है सीता और अनीता कहाँ पे बैठी हुई है डी पे। तो सीता और अनीता के बीच के डिस्टेंस आप फाइंड कर सकते हो। कैसे फाइंड कर सकते हो बेटा, पॉइंट ले ले उसका सबसे पहले बेटा, इसके पास पॉइंट कितना है थ्री कॉमा फोर, कितना है थ्री कॉमा फोर, पोजीशन क्या है थ्री कॉमा फोर और अनीता की पोजीशन क्या है सिक्स कॉमा वन। तो अब डिस्टेंस फॉर्मूला लगाओ, सीता और अनीता के बीच के डिस्टेंस फाइंड कर लो। Which two student are equidistant from Geeta, Geeta से कौन से दो बच्चे सेम पोजीशन पे हैं, तो गीता कहाँ बैठी हुई है भाई, गीता कहाँ पर बैठी हुई है? बी पर बैठी हुई है गीता। तो देखिए बी से गीता यहाँ पे बैठी हुई है। ओके, गीता से कौन से दो स्टूडेंट, तो ये डिस्टेंस निकाल लो और ये डिस्टेंस निकाल लो और तीसरी ये डिस्टेंस निकाल लो। जो दो डिस्टेंस इक्वल आ जाएँगी मतलब वो गीता से सेम डिस्टेंस पर बैठे होंगे। ओके, तो ऑलमोस्ट मतलब ये पूरा डिस्टेंस फॉर्मूले का क्वेश्चन है। इसके बाद which two student are equidistant from Geeta, तो गीता से डिस्टेंस निकाल ली। अब चलिए इसका आंसर देख लेते हैं। ये देखिए कोऑर्डिनेट अपन ने पॉइंट निकाल लिया six comma four, mid point होगा। क्या होगा? मिड पॉइंट है ना। अंजलि, अंजलि बैठेगी तो किसी भी दो पोजीशन का मिड पॉइंट निकाल लो, वो क्या हो गया six comma four. Distance between Sita and Anita, बेटा देखो यहाँ पे दूसरा क्वेश्चन पूछा गया था सीता और अनीता के बीच की डिस्टेंस, तो ये निकाल ली कितनी थ्री रूट टू, और सीता और गीता बीच की डिस्टेंस कितनी हो गई थ्री रूट टू। बोलिए यस और नो?
यस।
हाँ, तो रीता, <clears throat> अब distance between Geeta and Rita, Geeta और रीता के बीच की डिस्टेंस कितनी है थ्री रूट टू। बोलो क्लियर है? तो यहाँ पे सारी distance Geeta, Geeta is equidistance from Sita and Rita, तो गीता जो है वो किससे डिस्टेंस पे सेम है, सीता से और रीता से। देखिए भाई सीता और गीता है, सीता और गीता की डिस्टेंस निकाली कितनी आ गई थ्री रूट टू, और गीता और रीता दोनों की डिस्टेंस निकाल ली कितनी आ गई बोलो थ्री रूट टू। मतलब जो गीता है वो दोनों लड़कियों से, सीता और रीता से सेम डिस्टेंस पे। मैंने डायग्राम में भी बताया था कि जो गीता बैठी हुई है, कहाँ पे बैठी हुई गीता, देखो ये देखिए यहाँ पर बैठी हुई है गीता। यस, गीता जो है वो सीता से और कौन बैठी यहाँ पे डी पॉइंट पर, सी पॉइंट पर कौन बैठी है रीता से, दोनों से सेम डिस्टेंस पर है, ठीक है ना। तो मतलब कुल मिला के ये जो है एप्लीकेशन है आपका किसका है, डिस्टेंस फॉर्मूला का एप्लीकेशन है, बोलो बन जाएगा। ओके, इसको आराम आराम से करिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। इसके बाद हाँ यस, अब इसके बाद शेप पूछा गया है, तो ए बी निकाल लिया, बी सी निकाल लिया, सी डी निकाल लिया और क्या निकाल लिया, ए डी निकाल लिया। ओके, ये तो अगला वैल्यू बेस इसी का क्वेश्चन है, उसको पढ़ा नहीं अपन ने। Yes, name the figure form by the join A B C D. A B C D को ज्वाइन करने पर तो बहुत ही सिंपल है, चारों डिस्टेंस निकाल लो बेटा, ए से लेके बी, बी से लेके सी, सी से लेके डी और डी से लेके ए। चारों डिस्टेंस को निकालने के बाद आप बड़े आराम से कह सकते हो चारों इक्वल आ चुकी हैं। बोलो हाँ। अब चारों इक्वल आने के बाद स्क्वायर मत बोल देना, चारों इक्वल आने के बाद डिस्टेंस निकालो डायगोनल की। क्या निकालो? डायगोनल की, क्योंकि पैरेललोग्राम के डायगोनल तो इक्वल नहीं होते मगर स्क्वायर के डायगोनल इक्वल होते हैं। तो अगर इसके डायगोनल इक्वल आ, आ गए तो ये स्क्वायर होगा, और अगर डायगोनल इक्वल नहीं आए तो क्या होगा, पैरेललोग्राम। क्या होगा ये, पैरेललोग्राम। तो ये देखिए डायगोनल इक्वल आ चुके हैं इसके, तो इसका मतलब क्या होगा, ये स्क्वायर होगा। क्या होगा, ये स्क्वायर होगा। बोलिए क्लियर है। चलिए सेकेंड पार्ट देखते हैं इसका, case to study, case, case based का सेकेंड पार्ट। ये देखिए भाई साहब 100 मीटर की रेस है। क्या है, 100 मीटर की race. I stop watch is use to find the that time took the group of group of student to run 100 metre. तो 100 मीटर की रेस को दौड़ा गया है। देखो भाई जीरो से लेके 20 सेकंड में कितने बच्चे क्वालिफाई कर गए हैं, 8 बच्चे।
बीस से लेके चालीस सेकंड में आने वाले कितने बच्चे हैं? दस बच्चे। चालीस से लेके साठ में तेरह बच्चे, साठ से लेके अस्सी में छः छः बच्चे, और ये कुछ मोटू लोग होंगे, अस्सी से लेके सौ सेकंड में कितने हो गए? तीन बच्चे। बोलो हाँ है ना? बोलो क्लियर हुआ?
Yes.
अब कह रहा है एस्टिमेट the mean time तो मैंने आपको बताया था मीन टाइम निकालने के लिए सबसे पहले एक ग्रुप है, इसकी आप बनाओगे एक्स आई क्या बनाओगे? एक्स आई तो ज़ीरो और बीस का आधा, ज़ीरो और बीस कितना होगा? दस। और दस का आधा कितना होगा बेटा? नहीं, ऐसा नहीं होता है। ज़ीरो प्लस बीस को जोड़ोगे और उसी का आधा लोगे तो कितना आएगा? दस आएगा। कितना आएगा? दस। तो यहाँ पर दस हो जाएगा। बोलो यस और नो। अगला कितना हो जाएगा? तीस हो जाएगा। तो एक टेबल बना लोगे। बोलो बना लोगे?
Yes.
और उसके बाद निकालना है मीन। क्या निकालना है? मीन। तो sigma F I X I upon sigma F I, sigma F I X I upon sigma F I. बोलो ये आ गया। बोलो क्लियर है?
Yes.
चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं इसमें और वाला। ओके, और वाला क्वेश्चन क्या कह रहा है? Find the sum of the lower limit of the median class and modal class. कह रहा है कि sum of the lower limit of the median class and the modal class, मतलब भाई साहब आपने हमसे मीडियन निकलवानी है। क्या निकलवानी है? मीडियन। तो मीडियन के लिए क्या लगाते हैं? क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी। क्या निकालते हैं? Cumulative frequency. अब क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी टोटल यहाँ पे आई है चालीस। कितनी आई है बेटा? चालीस आई है। तो चालीस में मीडियन क्लास देखो, मीडियन क्लास मतलब सबसे ज्यादा वाली क्लास, सबसे ज्यादा डेटा कहाँ पर है? देखो बेटा फ्रीक्वेंसी में देखो, सबसे ज्यादा फ्रीक्वेंसी देखो यहाँ पर तेरह की है। किसकी है? तेरह की। बोलो आए ना? बोलो यस।
Yes.
हाँ भाई, तो यहाँ पर देखो तेरह हो गया है। तो अब यहाँ से आपको पता चल रहा है कि सबसे ज्यादा वाली क्लास ये है, तो मॉडल क्लास यही तो हुई ना कि नहीं हुई? बोलो मॉडल क्लास यही तो हो गई ना।
Yes.
सबसे ज्यादा वाली क्लास को मॉडल क्लास बोलते हैं। तो मॉडल क्लास की इन लोगों ने कौन सी बोली है? Lower limit of the median class है मॉडल क्लास। तो मॉडल क्लास की लोअर लिमिट चालीस होगी कि नहीं होगी? अब भैया मीडियन क्लास पता करना है। क्या पता करना है? मीडियन क्लास। तो देखो मीडियन क्लास पता करने के लिए सबसे पहले टोटल नंबर ऑफ डेटा कितना, चालीस है कि नहीं है? सीएफ कितना बना है? चालीस। बोलो याद आया कि नहीं आया? चालीस को किससे डिवाइड करते थे? दो पार्ट से। कितने डिवाइड करते थे?
बीस.
दो पार्ट से। बोलो कितना आया? बीस। और बीस को किसमें चेक करते थे? सीएफ में। किसमें चेक करते थे? सीएफ में। बोलो इसमें है क्या? नहीं है। बोलो इसमें है क्या?
नहीं।
इसमें है क्या? है, क्योंकि यही है। देखो इकतीस के अंदर ट्वेंटी आएगा ना, ट्वेंटी रोल नंबर थर्टी वन के अंदर आएगा कि नहीं आएगा?
हाँ.
यस। तो यही हो गई इसकी मीडियन क्लास। क्या हो गई यही इसकी?
मीडियम।
बोलो पक्का?
Yes.
तो मीडियन क्लास की लोअर लिमिट कितनी होगी? चालीस। और मॉडल क्लास की लोअर लिमिट कितनी होगी? चालीस। तो दोनों को जोड़ने को कहा है तो चालीस प्लस चालीस कितना हो गया? बोलो अस्सी। बोलो क्लियर हो गया? एनी प्रॉब्लम?
No.
चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा how many student finish the race within one minute. Within one one minute के अंदर या वन मिनट तक, वन मिनट तक, वन मिनट तक, तक मतलब क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी, तब मतलब क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी।
Minute. तक का नाम
क्यूमुलेटिव के टेबल में आ जाओ भैया, सिक्सटी मिनट, वन मिनट मतलब सिक्सटी सेकंड, वन मिनट मतलब सिक्सटी सेकंड।
सेकंड।
बोलो पक्का?
Yes.
सिक्सटी सेकंड। तो सिक्सटी सेकंड तक, सिक्सटी सेकंड तक देखो बेटा ये है, ये चलता है। बीस सेकंड तक कितने बच्चे क्यूमुलेटिव में? आठ।
आठ।
कितने?
हाँ बात तो वही.
आठ। चालीस तक कितने? अठारह। और सिक्सटी सेकंड तक कितने बचे? थर्टी वन। तो आंसर बोलो कितना होगा?
Thirty one.
थर्टी वन। तो ये देखिए आंसर इसका हो गया थर्टी वन। बोलो क्लियर हुआ?
Yes.
Okay, number of student वो finish the race within forty second. तो फोर्टी तक बनाना पड़ेगा आपको, तो फोर्टी तक आपको लेना पड़ेगा। देखिए आठ ये है और दस ये जुड़ गया, मतलब टोटल कितनी? अठारह। कितना होगा आंसर? अठारह। तो ये क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी पर बेस्ड क्वेश्चन था। बोलो बन जाएगा?
यस।
एनी प्रॉब्लम? तो बड़ी अच्छे क्वेश्चन आए हुए हैं, बेसिक टाइप का फुल बेसिक paper है यहाँ पे। चलिए अगला लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, केस स्टडी टाइप थ्री है। The the speed of the motor boat is 20 kilometre per hour. बेटा मोटर बोट की स्पीड कितनी है? 20 kilometre per hour. For covering the distance of 15 kilometre a boat took one hour more for up stream than down stream. देखो बेटा, मतलब अप स्ट्रीम में जो लगने वाला समय है वो एक घंटे ज़्यादा है। अप स्ट्रीम में लगने वाला समय एक घंटे क्या है?
ज़्यादा।
ज़्यादा है। मतलब आप यदि लिखो कि T up minus T down equal to कितना?
Is equal one.
वन आवर। कितना है?
One.
One hour. अब आपको पता है कि time is equal to the distance upon speed, distance upon speed. तो भैया पता कर लें कि कितना डिस्टेंस चले गए हैं, पंद्रह किलोमीटर। कितना है? पंद्रह किलोमीटर। बोलो हाँ या ना? और स्पीड अपन ने मान ली बेटा अप स्ट्रीम की है एक्स, अप स्ट्रीम की कितनी है? एक्स। भाई साहब बोलो क्लियर है ना?
Yes.
हाँ, the speed of the stream भी x kilometre per hour. Then find the speed of the motor boat in up stream. Okay, yes, the speed of the motor boat is 20 kilometre per hour. एक मिनट देखो बेटा, यहाँ पे रुक जाओ, बता रहे हैं, बता रहे हैं बेटा, देखो ध्यान से सुनो।
Speed दिया।
हाँ देखो बेटा अप स्ट्रीम, अब ध्यान से देखो, जब नाव ऊपर चलती है, ये नाव ऊपर चल रही है, बोलो हाँ, तो नाव की स्पीड कितनी दी है बेटा? 20। कितनी दी है?
बीस
20। और पानी की रफ्तार नीचे से आ रही है एक्स, पानी की रफ्तार कितनी आ रही है?
X
x. बोलो हाँ, तो रिजल्टेंट स्पीड 20 आगे की और एक्स पीछे की, बोलो कितनी बन जाएगी? 20 माइनस एक्स। बोलो यस और नो। अब जब वापस लौटेगी तो नाव भी नीचे आएगी, बोलो हाँ, और पानी भी नीचे आएगा तो रफ्तार बढ़ जाएगी, मतलब 20 प्लस, बोलो पक्का?
X
तो ये हो गया कितना? 20 प्लस एक्स। अरे पंद्रह था भाई, ये कितना था? पंद्रह, तो इसको पंद्रह कर लो, बोलो इक्वल टू कितना है? वन। तो अब आपके पास इक्वेशन बन चुका है, बोलो हाँ। अब इसको सॉल्व करके क्या निकाल लेंगे आप? एक्स निकाल लेंगे। क्या निकाल लेंगे? X. Find the speed of the motor boat in up stream. तो सबसे पहले आपको अप स्ट्रीम में स्पीड निकालनी है। क्या निकालनी है अप स्ट्रीम में?
Twenty minus
तो अप स्ट्रीम कितनी आएगी बोलो? Twenty minus X kilometre.
X kilometre.
बोलो क्लियर बन जाएगा। फिर अगला है write the relation between speed distance and time. बच्चों वाला क्वेश्चन पूछ लिया है, बोलो क्या होता है? Speed equal to distance upon time, distance upon time.
equal to distance upon
Find the quadratic equation for the speed of the current. Speed of the current, current मतलब कौन सा बेटा? पानी का करंट, वाटर करंट बोलता है। तो इसमें आपको ये जो क्वाड्रेटिक इक्वेशन ये बनेगी इसको दिखा देना। चलिए आइए सॉल्व करते हैं, मन में ध्यान रखिए, पंद्रह बटे ट्वेंटी माइनस एक्स है और पंद्रह बटे कितना? ट्वेंटी प्लस एक्स, बस यही बनेगा इक्वल टू वन। तो ये देखिए सॉल्व करता हूं मैं इसको, ये देखो बच्चों, हाँ स्पीड ऑफ द स्ट्रीम कितना मान लिया? एक्स, और जो जहाज है मोटर बोट है उसकी स्पीड कितनी है? ट्वेंटी। बोलो हाँ, तो अप स्ट्रीम कितनी बनेगी? Twenty minus x. Down stream कितनी बनेगी? Twenty plus x. Speed equal to distance upon time. बोलो क्लियर है? तो चलिए फॉर्मूला बनाते हैं। देखिए fifteen upon twenty minus x, देख लो जरा, हाँ fifteen upon twenty minus x, ज़्यादा वाला टाइम माइनस कम वाला time, fifteen upon twenty plus x equal to कितना? वन। दोनों को सॉल्व कर दो, बोलो क्लियर है? बन जाएगा।
yes sir.
एनी प्रॉब्लम? चलिए अब इसके बाद देखते हैं इसका और वाला पार्ट भी दिया हुआ है, और वाला पार्ट देख लेते हैं। और वाला पार्ट कह रहा है what is the speed of current. Current मतलब पानी का, पानी का, ओके, पानी का क्या एक्स निकालना है, तो एक्स की दो वैल्यू आएंगी, एक है दस और एक है माइनस चालीस। भाई स्पीड कभी निगेटिव हो नहीं सकती, तो करेक्ट आंसर क्या लोगे, एक्स इक्वल टू टेन। बोलो कर लोगे?
चलो।
चलिए तो ये हो गया कंप्लीट आपका पहला paper. अब इसको बढ़िया म-, मजे से लगाइए, इसको एक बार फिर से सॉल्व कीजिए। I hope आपको पूरा पूरा बन जाएगा। Thank you so much guys to being with Lokesh sir unlimited study zone. जय हिंद, जय भारत। होली की बहुत बहुत शुभकामनाएं, अच्छे से होली मनाइए, खुश रहिए।